नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? A very good morning to all of you. दोस्तों, इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं कि surveying के कौन से टॉपिक्स हैं जहां से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बनते हैं और किस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो बनते हैं, कैसे क्वेश्चंस अब तक आए हुए हैं एसएससी, ईएससी या स्टेट के एग्जाम्स में और कैसे क्वेश्चंस आने वाले जो आपके एग्जाम्स हैं उनके अंदर आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है Sandeep Jyani और हम civil 101 पर कंप्लीट civil engineering पढ़ते हैं। इससे रिलेटेड आपके डिटेल sessions जो हैं वो भी हुए हैं, मैराथन sessions जो हैं वो भी हुए हैं और प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो हैं वो भी हम करते रहते हैं यूट्यूब के ऊपर भी और Unacademy की जो ऐप है उसकी Special Classes के थ्रू भी है दोस्तों। तो अगर आप Unacademy की ऐप अभी तक आपने डाउनलोड नहीं कर रखी है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आप Subscription पर भी और जो Unacademy की Special Classes हैं उनको भी आप देख सकते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। तो इसके लिए बस Unacademy की ऐप ओपन करके उसके बाद उसमें बेसिक लॉगिन करके फिर आपको वहां पर अपना गोल सेलेक्ट करना है कि आप किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं। गोल सेलेक्ट करने के बाद आप वहां पर गेट Subscription पे क्लिक कर सकते हैं अगर Subscription पर पढ़ना चाहते हैं। ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है, कितने ड्यूरेशन के लिए आपको Subscription चाहिए, और उसके बाद आप कोड यूज कर सकते हैं SANDEEP11, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ भी मिलता है और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलता है Unacademy platform पर थ्रू आउट the category आप किसी भी educator की कोई भी क्लास देख सकते हैं। अगर आप Unacademy की Special Classes को एंजॉय करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Unacademy की ऐप ओपन करके फिर बस एक इनवाइट कोड पूछता है, वो SANDEEP11 आप यूज कर सकते हैं और उन फ्री क्लासेस को आप देख सकते हैं। तो Unacademy पर मेरी प्रोफाइल में जाएंगे आप तो वहां पे आपको क्लासेस दिख जाएंगी फ्री क्लासेस के अंडर, तो उस पर जाके आप उन्हें देख सकते हैं। आज के sessions की अगर मैं बात करूं तो आज शाम को पाँच बजे और शाम को छह बजे surveying का टेस्ट रखेंगे हम, शाम को पाँच बजे और शाम को छह बजे। पीडीएफ के साथ क्या करना है, पीडीएफ के साथ आपको जो भी आपने अभी देखा है, पढ़ा है, आपको अगर लगता है कि कुछ क्वेश्चन, कुछ पार्ट ऐसा है जो आपको याद नहीं रहेगा, उनके ऊपर जाएं, उनको रिवाइज कर सकते हैं, या फिर क्योंकि क्लास आपने ऑलरेडी ले रखी होगी तो फटाफट से पीडीएफ को गो थ्रू करना है, एक बार फिर से वो सारी चीज़ें आपको देख लेनी है, वो सारे क्वेश्चंस आपको देख लेने हैं, तो थोड़ा अच्छे से और याद हो जाएगा आपको। देखिए, अब बात कर लेते हैं आगे शुरू करने से पहले। हाँ जी, सभी को नमस्कार। टेस्ट होगा Unacademy के ऐप के ऊपर, Unacademy ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा आप। शाम को पाँच बजे, शाम को छः बजे ये दो टेस्ट हमारे होंगे। जो बिल्डिंग मटेरियल कल शाम को पढ़ा था हमने और अभी जो हम पढ़ रहे हैं surveying, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस अभी जो हम कर रहे हैं वो सेम क्वेश्चंस नहीं होंगे, क्वेश्चंस अलग होंगे, ताकि जो टॉपिक यहाँ पर अभी हम देख रहे हैं या जिन क्वेश्चंस को अभी हम देख रहे हैं उन्हीं क्वेश्चन से एसोसिएटेड अलग मिलेंगे। अब दोनों सब्जेक्ट में डिफरेंस की मैं बात कर लेता हूँ। दो सब्जेक्ट स्टार्टिंग में हमने बिल्डिंग मटेरियल और surveying जो है वही शुरू में क्यों रखे, जो हमने कल शाम को बिल्डिंग मटेरियल पढ़ा या अब surveying हम पढ़ रहे हैं। जितने भी अगर मैं जेई एग्जाम की अगर मैं बात करूं तो जेई एई एग्जाम के अंदर ये दो सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो हमेशा मेजॉरिटी में रहते हैं या फिर ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम मेजर एग्जाम्स की बात करें, जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनके अंदर मेजरली ये दो सब्जेक्ट्स जो हैं ये तो रहते ही रहते हैं। अब इनकी वेटेज जो है ये भी ज़्यादा होगी। बिल्डिंग मटेरियल्स के अंदर क्वेश्चंस जो हैं वो कुछ सालों में ट्रेंड जो है वो थोड़ा थोड़ा चेंज होता हुआ आया है और उनके बारे में भी हमने बात की कल की कैसे कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, कैसे क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछता है। जैसे वाइकेट अपरेटस के जो डायमेंशंस हैं प्लंजर के वो तो आपसे पूछते ही हैं नॉर्मली। फिर उसके बाद जो वाइकेट मोल्ड है उस मोल्ड का अगर टॉप से पेनिट्रेशन आपसे पूछा गया तो बॉटम से पूछ लिया। ऐसे क्वेश्चंस चेंज कर करके तो जहां जहां से जैसी पॉसिबिलिटी थी, जिस टेस्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं तो वो पिन पॉइंट फिगर्स हमने कल देखे थे और क्वेश्चंस के थ्रू भी हमने देखे थे। surveying जो सब्जेक्ट है उसकी एक खास बात क्या है या अच्छी बात कह लीजिए आप, surveying से आपको ऐसे इतने ज्यादा वो घुमाकर क्वेश्चंस नहीं पूछ सकता है, क्योंकि अगर सर्वे कर रहे हैं, जानकारी कहीं से अगर आप ले रहे हैं, बिल्डिंग मटेरियल्स में तो ये हो सकता है ना कि एक मटेरियल की बहुत सारी प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है, तो और बिल्डिंग मटेरियल के नाम पे मटेरियल्स जो हैं वो भी कोई उसका मतलब एंड थोड़ी ना है कि हाँ किस टाइप के बिल्डिंग मटेरियल से क्या क्वेश्चन पूछेगा, तो थोड़ा सा ओपन एंडेड रहता है। लेकिन अगर surveying की हम बात करें तो surveying तो फिक्स्ड है कि हाँ आपका ये फॉर्मूला अगर करेक्शन पता करना है तो यही फॉर्मूला यूज होना है और ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, डेटा चेंज हो जाएगा, बस फॉर्मूला यही यूज होना है। तो बहुत स्पेसिफाइड सा पिन पॉइंट सी जो चीजें हैं वो रहती हैं surveying से रिलेटेड कि क्या क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे। अब अगर आपको ट्रू बीयरिंग, मैग्नेटिक बीयरिंग ये कैलकुलेट करनी है तो एंगल्स की वैल्यू ही तो चेंज होगी, बाकी तो वही रहेगा, फॉर्मूला वही रहेगा। डेक्लिनेशन आपको वैल्यू जो है वो चेंज हो जाएगी, declination, true bearing, magnetic bearing, बात तो वही रहेगी, फॉर्मूला तो इनका तो फिक्स है कि हाँ कहाँ से क्या क्या क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछे जाते हैं। सर जी टॉप करना है तो क्या करें? सबसे पहले मजे लेने छोड़ने होंगे कि मास्टर के मजे नहीं लेने हैं, बाद में पढ़ाई तो आप कर ही रहे हैं, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस रखें और और अपने आप को बेहतर तैयार करते रहें, जहां पर भी मिस्टेक्स हैं उनको इम्प्रूव करें, अपने आप कर लेंगे टॉप। वीडियो जिनकी क्लियर नहीं है वो अपना रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, बाकी यहाँ से वीडियो सही स्ट्रीम हो रही है। नहीं, ये जो टेस्ट होंगे इनके लिए कोई Subscription की ज़रूरत नहीं है, ये Unacademy की फ्री Special Classes जो हैं उनके अंदर है। Let us begin, शुरू करते हैं। Unacademy की Videos में आपको कुछ भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट दिखे तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Let us begin. तो जो कहानियां हैं या फिर ये कह लीजिए जो थ्योरेटिकल कंटेंट है उसके ऊपर उसका रेफरेंस मैं सिर्फ इसलिए दे रहा हूं ये बताने के लिए कहां कहां से कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं। तो बाकी एज सच एक एक डेफिनेशन या उनको हम स्टडी नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा क्वेश्चंस वाला सेशन है, तो इसके हिसाब से अगर हम बात करें शेप ऑफ अर्थ के बारे में आपसे अगर क्वेश्चन पूछता है तो आपको ये बताना है जियोइड शेप है, ये आपसे पूछता है। फिर लेवल सरफेस, हॉरिजॉन्टल सरफेस, इनकी डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन आते हैं कि एक ऐसा सरफेस जो कि टेंजेंशियल है अर्थ के सरफेस के या फिर लेवल सरफेस के टेंजेंशियल है और वर्टिकल लाइन के परपेंडिकुलर है, तो वो कौन सा सरफेस है, वो हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं। ग्रेट सर्किल पूरे अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। ग्रेट सर्किल और स्फेरिकल ट्रायंगल दोनों में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। ग्रेट सर्किल तो अर्थ को पूरे दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, स्फेरिकल ट्रायंगल क्या करता है, तीन ग्रेट सर्किल के इंटरसेक्शन से जो ट्रायंगल बनता है वो स्फेरिकल ट्रायंगल आपका बनता है। फिर उसके बाद स्फेरिकल ट्रायंगल की जो प्रॉपर्टीज हैं ये आपको याद होनी चाहिए कि length of spherical triangle, length of side of spherical triangle जिसको एंगल की टर्म्स में हम मेजर करते हैं, it should be less than और equal to 180। Each angle of spherical triangle 180 से वो भी कम होना चाहिए। Sum of three spherical sides, और स्फेरिकल साइड्स जो है, साइड क्या होती हैं, साइड होती हैं जितना हर एक साइड सेंटर के ऊपर एंगल बनाती है ना, उसे हम क्या कहते हैं, length of side of spherical triangle. तो ये वाली अगर आर्क की बात करूं तो ये अर्थ के सेंटर के ऊपर कितना एंगल बनाएगी, ये वाली आर्क जो है अर्थ के सेंटर पर कितना एंगल बनाएगी, एंड सो ऑन। तो उसे हम क्या बोलते हैं, side of this spherical triangle. Sum of three spherical side should be in between 0 to 360 degree, और सम ऑफ स्फेरिकल एंगल जो है वो 180 से ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि प्लेन ट्रायंगल जो होता है उसका 180 होता है और 540 से कम होना चाहिए। नेक्स्ट दो इंपॉर्टेंट पॉइंट अपने आप में ही क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि एक अर्थ, अर्थ के सरफेस के ऊपर अगर आप 12 किलोमीटर की आर्क बनाएंगे तो वो 1 सेंटीमीटर ही बड़ी होगी। अगर आप ये अर्थ का सरफेस कंसीडर कर रहे हैं और अर्थ के सरफेस के ऊपर अगर आपने ये 12 किलोमीटर की, 12 किलोमीटर की कोई आर्क बनाई तो इसकी सबटेंडेड कॉर्ड जो होगी, यानी कि ये डायरेक्ट डिस्टेंस जो होगा, ये 12 किलोमीटर माइनस 1 सेंटीमीटर होगा। 1 सेंटीमीटर का ही डिफरेंस आएगा हर 12 किलोमीटर के अंदर। दूसरा जो आपसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ऑब्जेक्टिव्स में डायरेक्टली पूछा जा सकता है वो है difference between sum of angles in plane triangle. एक प्लेन ट्रायंगल अगर आपके पास है, एक ऐसा ट्रायंगल, या अर्थ के सरफेस के ऊपर एक स्फेरिकल ट्रायंगल आपके पास है, और अगर इन दोनों का एरिया 195 किलोमीटर स्क्वायर है, तो difference between sum of angles, sum of angles के बीच में जो डिफरेंस आएगा वो कितने का आएगा, 1 सेकंड का आएगा। अगर इसका सम ऑफ एंगल 180 डिग्री है तो इसका 180 डिग्री 0 मिनट 1 सेकंड हो जाएगा। तो ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है। So what is the difference between the sum of interior angles of plane triangle and spherical triangle for an area of this this this, तो आपके पास 1 सेकंड आंसर हो जाएगा। Next, difference in length of an arc and its subtended chord 18.2 kilometre, या फिर आप ये कह लीजिए कि अगर 12 किलोमीटर की मैं बात करूं तो 12 किलोमीटर के लिए 1 सेंटीमीटर, तो 18 के लिए कितना हो जाएगा, एक पॉइंट पांच सेंटीमीटर या पंद्रह एम एम हमारा आंसर हो जाएगा। जियोडेटिक surveying के अंदर sum of all internal angles, geodetic surveying की अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर 180 से ज्यादा होगा sum of all the angles. Next question पे चले तो टाइप्स ऑफ surveying आ गई। टाइप्स ऑफ surveying में इतना ज्यादा कुछ आपसे नहीं पूछा जाता है, प्रिंसिपल्स जो है वो आपसे पूछे जाते हैं, working from whole to part, और दूसरा प्रिंसिपल जो है वो है locating a point by by at least two points of reference. तो ये दो जो है आपसे पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव में। फिर उसके बाद यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट की अगर हम बात करें तो बेसिक बेसिक से चीजें आपको पता होने चाहिए। इनका डायरेक्ट यूज नहीं है कि वन जो फुट है वो कितने इंचेस के बराबर है, डायरेक्ट यूज नहीं है। इनका यूज आपसे स्केल में पूछ सकता है वो आपसे, जैसे स्केल के अंदर आपको अगर दे दिया कि one foot is to ten metre, मान लीजिए ऐसा कुछ स्केल आपको बता दिया कि इसको आपको रिप्रेजेंट करना है फ्रैक्शन के फॉर्म में, तो वन फुट अपॉन टेन मीटर आप एक्सप्रेस करेंगे तो बस आपको पता होना चाहिए वन फुट के अंदर कितने सेंटीमीटर होते हैं या वन फुट के अंदर कितने इंचेस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग करस्पॉन्डली करस्पॉन्डिंगली आपको कन्वर्ट करना आना चाहिए बस। तो ये तो अक्सर यूज होते ही हैं, यार्ड यूज होता है, इंचेस यूज होता है, लिंक्स जो है ये भी यूज होते हैं। लास्ट ईयर जो क्वेश्चन आया था लिंक्स की फॉर्म के अंदर आया था, बाकी क्वेश्चन सेम था, सिंपल सा क्वेश्चन था। तो ये आप ऐसे आपको पता होना चाहिए। ये आज तक नहीं पूछे हैं एट फरलॉन्ग्स या फिर 1852 metres is equal to one nautical mile, ये नहीं पूछे हैं, तो इनको थोड़ा सा देखकर जरूर जाएं क्योंकि नए क्वेश्चंस अगर आएंगे तो नए क्वेश्चंस इनमें से पूछे जा सकते हैं। One square foot is equal to किसके बराबर होता है, तो अगर ये बेसिक कन्वर्जन्स आपको पता है तो एरियल कन्वर्जन्स भी आप इजीली कर लेंगे। बस ये नई चीजें हैं, जैसे 100 R is equal to one hectare के बराबर होता है, 100 square metre is equal to one are के बराबर होता है। अब तक इससे रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आए हैं इस यूनिट से रिलेटेड, लेकिन आने वाले टाइम में चांसेस है कि कहीं ना कहीं आपको ये क्वेश्चन जो है देखने को मिल जाए। 100 square metre is equal to one are के बराबर होता है। वन गैलन वन क्यूबिक यार्ड, ये जो है जनरली जो भी आपके फॉरेन ऑथर्स की बुक होती हैं उनके अंदर इन फॉर्म्स में भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, गैलन या फिर जनरली गैलन की टर्म्स में जो भी वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो ये भी आपको पता होना चाहिए zero point zero zero four double five metre cube. Next, angles की क्या यूनिट होती है, ये ज्यादा आपको इसमें जानकारी जान, में ज्यादा डिटेल जाने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए एक रेडियन किसके बराबर होता है। ये सिंपल सा बेसिक क्वेश्चन है, ये आपसे पूछ सकता है। एक रेडियन वो एंगल होता है, अगर आपके पास रेडियस are है तो आर रेडियस के बराबर ही आपकी आर्क की अगर लेंथ हो जाए तो आप उस एंगल को बोलेंगे कि वो वन रेडियन है। Angle equals to arc upon radius, तब आप उसे बोलेंगे कि वो जो एंगल है वो किसके बराबर है, वन रेडियन के बराबर है। तो ये आपको बस पता होना चाहिए। स्केल से रिलेटेड अगर क्वेश्चंस की बात करें तो स्केल में बस आपको सिंपल इतनी सी चीज पता होनी चाहिए कि स्केल कैसे कैलकुलेट करना है, कि length on drawing with respect to length on field. बस अब इनमें से कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है ये कोई स्कूल जाता बच्चा भी बता देगा कि जिसका डिनोमिनेटर नीचे वाली क्वांटिटी जो है वो बड़ी होगी, वो ओवरऑल क्वांटिटी छोटी हो जाएगी। So which one of the following is the largest scale? Largest scale इनमें से कौन सा होगा? वन बाई फाइव हंड्रेड होगा। क्यों होगा? क्योंकि डिनोमिनेटर इसका छोटा है। Next, which of the following scale of the map is not affected due to shrinkage of map? तो जो अगर हम ग्राफिकल स्केल के जो भी एडवांटेजेस की बात करते हैं ना, तो वो एडवांटेजेस इस फॉर्म में क्वेश्चन में आपसे पूछ लेगा, स्टेटमेंट बेस्ड के अंदर आपसे पूछ लेगा। तो ग्राफिकल स्केल है वो श्रिंकेज से इफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि जो ग्राफिकल स्केल हम ड्रॉ करते हैं वो उसी प्रोपोर्शन के अंदर, जैसे हमने ड्राइंग के अंदर ये स्केल ऐसे बना के रख दिया और फिर हमने बोल दिया कि यहां से लेके यहां तक इतनी लेंथ को हमने एक सेंटीमीटर कहा है, जिसको रिप्रेजेंट किया है हमने ड्राइंग के अंदर जो भी डायमेंशंस हमने बनाए हैं उसको 10 किलोमीटर्स में हमने उसको रिप्रेजेंट किया है। तो इन फ्यूचर जब भी हम उस स्केल को यूज करेंगे तो वो अगर श्रिंक हो गया है तो हम यहां से यहां तक मेजर करेंगे कि इतने को एक सेंटीमीटर मानना है और उसी के करस्पॉन्डिंग 10 किलोमीटर्स आप कंसीडर कर लीजिएगा। तो अकॉर्डिंगली आपके जो सारी कैलकुलेशंस है वो बिल्कुल सही आएंगी, सेम प्रोपोर्शन के अंदर वो श्रिंक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the following scale is the smallest one? इनमें से स्मॉलेस्ट अगर आपको फाइंड करना है तो आप सबके सबको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लो। फोर बाय आपके पास ये फोर बाई टू लाख है, इसको सिंप्लीफाई करो। One centimetre equals to five thousand metre है, इसको सिंप्लीफाई करो। तो सब में जो भी सबसे स्मॉलेस्ट क्वांटिटी आ जाए वो आप पता कर सकते हैं। When 1 centimeter of map represents 10 meter on ground, तो 1 centimeter upon 10 meter को आप लिख सकते हैं 10 into 100, तो आपका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन कितना आ जाएगा, 1 बाई थाउजेंड आ जाएगा। तो ऐसे बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे। उसके बाद नेक्स्ट अगर टाइप्स ऑफ स्केल की हम बात करें तो अब तक इतने क्वेश्चंस जो हैं वो इनमें से जो भी इन चारों स्केल में से पूछे गए हैं वो हैं किससे रिलेटेड, वर्नियर स्केल से रिलेटेड जो है वो क्वेश्चंस ज्यादातर पूछे गए हैं। प्लेन स्केल, डायगोनल स्केल इनसे जो है इतने नहीं आए हैं, लेकिन क्या पूछ सकता है उसके बारे में जरूर बात कर लेते हैं। प्लेन स्केल जो है, प्लेन स्केल के अंदर सिंपल सी चीज है कि आपको क्या दिए होते हैं, दो डायमेंशंस आप मेजर करते हैं। जैसे ये जो स्केल आपको दिखाई दे रहा है, इस स्केल के अंदर आप क्या क्या चीजें रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस स्केल के अंदर आप अगर आप मीटर्स रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो उसका वन टेंथ रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे 47.1 मीटर आपने बता दिया, 47.3 मीटर बता दिया आपने, तो वो ऐसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो प्लेन स्केल के अंदर टू डायमेंशंस मेजर की जा सकती हैं, डायगोनल के अंदर थ्री डायमेंशंस मेंशन की जा सकती हैं। तो ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, डायगोनल स्केल के अंदर कितने, तीन डायमेंशंस जब आप मेजरमेंट करते हैं तो तीन डायमेंशंस के अंदर अगर आप बात करें तो जैसे 33.3 मीटर इसमें रिप्रेजेंट किया, तो कैसे रिप्रेजेंट किया, यहाँ से यहाँ इस स्केल के ऊपर 30 आ गया आपके पास, फिर इसका वन टेंथ यानी कि 30 का वन टेंथ क्या हो जाएगा, 30 प्लस 3, इस यूनिट को 33.3 को कैसे रिप्रेजेंट किया, 30, फिर उसके बाद इसके वन टेंथ वाले पोर्शन में फिर 3 हमने रिप्रेजेंट किया, फिर इसके भी वन टेंथ वाले में, तो वो आपके पास आया 0.3, तो हमारे पास 33.3 ओवरऑल बन गया। तो एक यहाँ से यहाँ तक आपका डायमेंशन, फिर एक इसके अंदर, फिर एक ऊपर इस स्केल के ऊपर हम जाएँगे। नेक्स्ट आता है वर्नियर स्केल। वर्नियर स्केल के अंदर ऑब्जेक्टिव में क्या-क्या क्वेश्चंस पॉसिबल हैं। वर्नियर स्केल के अंदर पहली सिंपल सी चीज जो आपसे पूछ सकता है वो आपसे ये पूछ सकता है कि verniers are use for finest reading up to 20 seconds, इसके लिए यूज कर सकते हैं। तो ये तो इतना कोई अच्छा सा क्वेश्चन बना नहीं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो है प्रिंसिपल ऑफ वर्नियर क्या होता है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होगा और उसमें से ये वाली जो लाइन होगी वो आपको सही करेक्ट पहचाननी होगी। प्रिंसिपल क्या होता है वर्नियर का, कि हमारी आँख बिना कोई स्ट्रेन के, बिना कोई ज्यादा जोर लगे इजीली दो ऐसी लाइन को आइडेंटिफाई कर पाए जो कि एक सेम स्ट्रेट अलाइनमेंट में है। तो ये क्या है, प्रिंसिपल ऑफ वर्नियर है कि हमें एक दो ऐसी लाइन देखनी है, एक वर्नियर स्केल पर एक मेन स्केल पर। ऊपर वाला मेन स्केल है, ये नीचे वाला वर्नियर है। तो एक ऐसी लाइन को देखना है जो कि सेम स्ट्रेट अलाइनमेंट के अंदर है, तो वो प्रिंसिपल है। इसी तरीके से हम ऑब्जर्व उसे करते हैं। फिर उसके बाद फाइननेस ऑफ रीडिंग को लीस्ट काउंट कहते हैं, जिसकी डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। डायरेक्ट वर्नियर कौन सा वर्नियर होता है? डायरेक्ट वर्नियर वो वर्नियर होता है जिसके अंदर smallest division on vernier, vernier के ऊपर ये जो छोटे वाला डिवीजन है, ये डिवीजन मेन स्केल के डिवीजन से थोड़ा सा छोटा रहता है। तो बस आपको ये याद रखना है। फॉर्मूला ऑफ लीस्ट काउंट क्या हो जाएगा दोनों केसेस में? फॉर्मूला ऑफ लीस्ट काउंट होगा S by N. S by N, S का मतलब कि वन मेन स्केल की डिवीजन की वैल्यू क्या है। जैसे इसके अंदर अगर हम देखें तो 13.1, 13.2, 13.3 एंड सो ऑन ना, तो 0.1 है इसके अंदर, 0.1 है मेन स्केल की जो आपकी रीडिंग, एक डिवीजन की वैल्यू, डिवाइडेड बाय कितने आपके पास वर्नियर के डिवीजन हैं। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है रेट्रोग्रेड वर्नियर। रेट्रोग्रेड वर्नियर के अंदर क्या होता है कि ये वाला जो डिवीजन है ये बड़ा होगा मेन स्केल के एक डिवीजन से, तो वर्नियर वाला इस बार बड़ा हो जाएगा। और अगर आपका right to left main scale चल रहा है तो वर्नियर इसके ऑपोजिट चलता है, ये रेट्रोग्रेड है। ये आपसे इसमें क्वेश्चन पूछेगा। नेक्स्ट स्केल ऑफ कोड की अगर हम बात करें तो स्केल ऑफ कोड से रिलेटेड क्वेश्चन बस सिंपल आपसे ये पूछ सकता है कि स्केल ऑफ कोड के अंदर जो आर्क थ्रू 60 डिग्री डिवीजन है that must pass through the point B और the chord of 60 degree is equal to the radius A B, जो आप इसके अंदर ड्रॉ करते हैं।
The vernier scale in which 10 divisions of the vernier scale is equal to 9 divisions, तो बस आपको ऐसे पहचानना चाहिए कि इसके अंदर आपके जो वर्नियर के 10 डिवीजन है इसके मेन स्केल के 9 है, यानी कि अगर मान लीजिए दो ग्रुप हैं जिनमें आपस में युद्ध हो रहा है तो एक साइड 10 लोग हैं जो कि दूसरे साइड की 9 लोगों के बराबर है, इसका मतलब ये 9 लोग जो हैं वो थोड़े ज़्यादा ताकतवर हैं हर इंडिविजुअल। तो वैसे ही आप इसमें देख लीजिए कि वर्नियर स्केल का हर एक डिवीजन छोटा है as compare to main scale के डिवीजन के, तो डायरेक्ट है अगर वो। A scale representing either 3 units or only 1 unit and its fraction into 2 places, तो यानी कि 3 यूनिट्स की बात हो रही है तो डायगोनल स्केल जो है वो यूज होगा। If the smallest division of a vernier is longer, तो उसे हम क्या बोलते हैं, रेट्रोग्रेड वर्नियर बोलते हैं, जिसके अंदर रीडिंग्स भी ऑपोजिट डायरेक्शन में चलती हैं। अगर main scale right to left तो ये लेफ्ट टू राइट चलेगा। In case of a direct vernier scale, graduations जो होते हैं वो सेम डायरेक्शन के अंदर चलते हैं। डायरेक्ट वर्नियर के अंदर अगर ये लेफ्ट टू राइट है तो ये भी राइट टू लेफ्ट है तो ये भी राइट टू लेफ्ट चलेगा वर्नियर भी आपका। Find the number of divisions on the vernier scale to be designed for a theodolite circle which is divided into degrees and one third degrees. ये क्वेश्चंस क्लास में हमने बहुत किए हुए हैं। इन क्वेश्चंस के अंदर एक सिंपल सा ही फार्मूला यूज करना है आपको लीस्ट काउंट का, जो कि क्या होता है, least count is equal to main scale का जो डिवीजन है, मेन स्केल के डिवीजन की वैल्यू क्या है डिवाइडेड बाय वर्नियर के ऊपर कितने डिवीजन हैं। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दे रखा है, फाइंड द नंबर, और ये ऐसे क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा बस मतलब ऐसे घुमा के आपसे पूछ सकता है। Find the number of division on vernier scale, vernier scale के डिवीजन आपसे पूछे हैं, मतलब एन की वैल्यू आपसे पूछी है। To be design for a theodolite circle which is divided into degrees, degrees में डिवाइड कर रखा है, एंड 1/3 डिग्री, डिग्रीज और उसके 1/3 में उसको डिवाइड किया हुआ है। डिग्रीज और 1/3 में अगर डिवाइड किया हुआ है, इसका मतलब कि एक डिग्री जो है उसके अंदर कितना होता है, 60 मिनट्स होते हैं, एक डिग्री में 60 मिनट्स होते हैं। उसका भी 1/3 कर दीजिए, तो उसका भी 1/3 अगर हम कर दें तो आपके पास कितना आ जाता है, 20 मिनट आ जाता है। तो एस की वैल्यू यानी कि एक मेन स्केल का जो डिवीजन है उसकी वैल्यू कितनी है, 20 मिनट है। तो आपका जो, अ, थियोडोलाइट है उसके सर्किल के ऊपर हर 20-20 मिनट्स के ऐसी रीडिंग्स जो हैं वो आपको मेंशन कर रखी हैं। तो 1/3 एस मेन स्केल रीडिंग हो जाएगी 20 मिनट, लीस्ट काउंट यानी कि कहां तक रीड किया जा सकता है वो 20 सेकंड्स दे रखा है आपको वर्नियर के ऊपर, तो वो आपको बस मेंशन करना है फॉर्मूले में, आपका आंसर आ जाएगा कि 60 divisions. The value of smallest division of circle of theodolite is 10 minutes. इसका मतलब आपको यहां पर किसकी वैल्यू दे रखी है, एस की वैल्यू डायरेक्टली दे रखी है कि एक जो मेन स्केल का डिवीजन है वो 10 रीड कर रहा है यहां पर। Find the number of divisions on vernier scale, इस क्वेश्चन के अंदर आपको लीस्ट काउंट जो है वो ऑलरेडी गिवन होना चाहिए कि 10 सेकेंड्स है, ये गिवन होना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप डिवीजन्स पता कर सकते हैं।
If the vernier can read up to 0.005 degree, यानी कि लीस्ट काउंट क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली दे दिया। Circle of theodolite is divided into, देखिए ये क्वेश्चंस ही हम क्यों कर रहे हैं बार बार थियोडोलाइट थियोडोलाइट क्यों देख रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ इस चीज को समझने के लिए कि जब ऐसे फॉर्म में आपको वैल्यू दे रखी हो मेन स्केल डिवीजन की कि circle is divided into degrees and one fourth of degree, तो यानी कि वन फोर्थ ऑफ डिग्री तक मेन स्केल का डिवीजन बता रहा है आपको, तो वन फोर्थ ऑफ एक डिग्री के अंदर होते हैं साठ मिनट, तो यानी कि आपके पास एस की वैल्यू या मेन स्केल जो डिवीजन है उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, वन बाई फोर ऑफ डिग्री कह लीजिए या फिफ्टीन सेकेंड कह लीजिए। फिर से वही सेम फॉर्मूला यूज करना है, least count is equal to main scale का एक डिवीजन कितनी रीडिंग बता रहा है और वर्नियर के ऊपर कितने डिवीजन हैं। नेक्स्ट, ये फॉर्मूला तो बहुत ज्यादा काम आएगा, चाहे आप ईएससी में बात कर लीजिए, चाहे आप एसएससी के अंदर बात कर लीजिए, चाहे आप स्टेट के एग्जाम्स में बात कर लीजिए। अगर दूसरे फॉर्मूलों के चक्कर में हम जाएंगे तो गलतियां हो जाती हैं। एक ही फॉर्मूला याद रखें, अगर आपको लेंथ करेक्ट कर, पता करनी है, एक ही फॉर्मूला याद रखना है आपको, ठीक है। क्या याद रखना है, आरएफ। अगर फॉर्मूला, जैसे इसके दो तीन फॉर्मूले और हैं जो मैं आपको अभी नहीं बता रहा, ठीक है, वो उन फॉर्मूलों में जाएंगे आप तो बहुत चांसेस होते हैं कंफ्यूजन होने के। अगर उस फॉर्म में जाएंगे आप कि correct scale upon incorrect scale into measured length, ऐसे तो उसमें भी चांसेस हैं गलत हो जाए हमारा। आरएफ की फॉर्म में कभी गलत नहीं होगा, क्योंकि शब्दों में जब किसी चीज को याद करेंगे ना हम, तो वो सही तरीके से ही याद होती है। न्यूमेरिक फॉर्म में याद करने की कोशिश करते हैं ना तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन हो ही जाती है हमें कि हाँ कौन सी चीज ऊपर रखनी थी, कौन सी नीचे रखनी थी। आरएफ ऑफ रॉन्ग स्केल, अब ये अपने आप में ही कंप्लीट है। आरएफ आपको क्या बता रहा है कि फ्रैक्शन फॉर्म में ही रखना है, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन में ही रखना है, वन अपॉन समथिंग में ही वैल्यू पुट करनी है, तो ये वर्ड में अपने आप में कंप्लीट हो रहा है। अगर simple scale, wrong scale upon correct scale, तो अब स्केल किस फॉर्म में आप बता रहे हैं, one is to something form में बता रहे हैं या फिर फील्ड इज टू ड्रॉइंग या ड्रॉइंग इज टू फील्ड, कैसे बता रहे हैं आप? तो R F of wrong scale upon R F of correct scale into measured length. तो करेक्ट लेंथ अगर मान लीजिए आपने जो आर एफ अडॉप्ट करना था उसके अलावा कुछ और आर एफ आपने अडॉप्ट कर लिया है, आर एफ आपको अडॉप्ट करना था वन इज टू ट्वेंटी का, आपने अडॉप्ट कर लिया है वन इज टू फोर्टी का, और अब आपने गलत वाला, ये गलत था ये सही था, ये अडॉप्ट करके आपने कोई डिस्टेंस कैलकुलेट करके बता दिया। अब आपको दोबारा से फील्ड पर नहीं जाना है, दोबारा से आपको वहां नहीं मेजर करके आना है, सिर्फ घर पे बैठ के ही बताना है कि करेक्ट लेंथ क्या होगी। तो आप फार्मूला यूज करेंगे R F of wrong scale upon R F of correct scale multiplied by कितनी लेंथ आप मेजर करके आए हैं। तो जल्दी से बता दीजिए कि अगर आपने मेजर करके बताया, अगर आपने मेजर करके बताया कि जो लेंथ है दैट इज 800 मीटर, तो ट्रू लेंथ कितनी होगी, ट्रू लेंथ कितनी होगी?
R F of wrong scale, correct length या ट्रू लेंथ जो है वो कितनी होगी? Correct length will be equal to R F of wrong scale means one by forty, R F of correct scale one by twenty into measured length, measured length है आपकी 800, तो हमारे पास आंसर आएगा twenty by forty, it means one by two into eight hundred, four hundred metre answer आ जाएगा। ठीक है, तो सिंपल से क्वेश्चन ऐसे पूछते हैं। अगर सही तरीके से फॉर्मूला याद कर लिया तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर नहीं याद किया है या फिर यूनिटरी मेथड से करेंगे ना वहां पे तो गलतियां हो जाती हैं, इसीलिए इसी तरीके से आप इसे याद रखें। एरिया की फॉर्म में तो यहाँ पे स्क्वायर आ जाएगा, वॉल्यूम की फॉर्म में अगर याद रखेंगे तो क्यूब आ जाएगा यहाँ पर। R F of wrong scale upon R F of correct scale, formula please ऐसे ही याद रखिएगा। A surveyor measure a distance between two points on a map representative fraction आपको वन इंटू हंड्रेड दे रखा है, 60 मीटर उसने मेजर करके बताया। हमें करेक्ट लेंथ अगर मेजर करनी है तो हम कहेंगे कि R F of wrong scale, आप क्वेश्चन स्टार्ट कर दीजिए, upon R F of correct scale into measured length. Surveyor measures the distance between two points on a map of representative fraction 1 is to 100 is 60 meter, but later he found that the used wrong representative fraction, that he used the wrong representative fraction of 1 is to 50. What is the correct distance between the two points? उसने 1 is to 50 use कर लिया, तो 1 is to 50, 1 is to 60 सही था जो करना था, और डिस्टेंस मेजर करके 1 is to 100 sorry into 600, 120 will be the correct answer. तो बस छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला है, इजीली याद भी रह जाएगा। और एक्चुअल वाले शब्द से बचें, ठीक है, एक्चुअल लेंथ इससे बचें। एक्चुअल लेंथ जो है वो कई बार कंफ्यूज कर देता है हमें कि एक्चुअल मतलब ट्रू कहना चाहते हैं या एक्चुअल मतलब अभी जो मेजर करके बताई है वो, या कौन से वाली। तो इस एक्चुअल शब्द से थोड़ा सा बचें आप जब फॉर्मूला याद कर रहे हैं। क्वेश्चन में अगर एग्जामिनर दे देता है तो फिर तो बात अलग है, लेकिन हम खुद से कई बार याद करते हैं ना, तो फॉर्मूले में एक्चुअल वर्ड अगर याद कर लेते हैं तो फिर एग्जाम में कंफ्यूजन हो जाती है।
60 मीटर है दोस्त, ध्यान से देखो। Next, a distance was measured between two points, दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस मेजर किया गया। Drawn to a scale of 1 centimeter is equal to 40 meter and the result was 468 meter, but it was found that the surveyor used the wrong scale of 1 centimeter equals to 20 meter. The true distance between the points is. अब पहली चॉइस आपके पास ये है कि पहले इसको 1 centimetre is equal to 40 metre, तो इसे आप कैसे लिख सकते हैं, 1 सेंटीमीटर इज टू 40 मीटर को ऐसे लिख सकते हैं, करेक्ट, ठीक है। तो ये यूज करना चाहिए था। Surveyor use the wrong scale, आपका दोस्त था सर्वेयर, तो कभी सही काम एक बार में वो कर ही नहीं सकता, तो ये गलत वाला उसने यूज कर लिया। डिस्टेंस जो मेजर करके बताया उसने वो 468 बताया, तो आपने कहा कोई बात नहीं, तुम्हारी गलतियाँ हम सुधारेंगे। Correct length is equal to R F of wrong वाला जो स्केल है upon R F of correct वाला जो स्केल है। आर एफ ऑफ रॉन्ग वाला जो स्केल है 936 आ जाएगा। नेक्स्ट, ये सेम क्वेश्चन जो है ईएससी में भी आए हुए हैं, एज इट इज आए हुए हैं। अब इनको अगर आप ऐसे याद रखेंगे ना, जैसे कुछ दोस्त इसे कैसे सॉल्व कर देते हैं, स्केल की फॉर्म में सॉल्व कर देते हैं। स्केल की फॉर्म में कैसे सॉल्व कर देते हैं कि true scale upon wrong scale multiplied by measured length. अब वो true scale upon wrong scale को कैसे लिखेंगे, वो लिखेंगे 40 मीटर अपॉन 20 मीटर इंटू जो भी वैल्यू दे रखी है आपकी 468। तो इसमें ना एग्जाम में जाके कंफ्यूजन होती हैं बाद में कि क्या ट्रू ऊपर था या फिर इनकरेक्ट वाला था, स्केल का मतलब क्या, ये डायरेक्टली ये, अ, वन इज टू के बाद वाला पोर्शन लिखा हुआ है, ये यूज़ करना था या वन अपॉन वाला यूज़ करना था। इसीलिए ऐसी सारी कंफ्यूजन्स को अवॉइड करने के लिए simple R F of wrong scale, तो आर एफ आपको अपने आप ही बता देगा कि आर एफ ऑफ रॉन्ग वाला स्केल यूज करना है। आर एफ का मतलब वन अपॉन समथिंग में उस स्केल को लिखो, फिर उसके बाद यहाँ पर आंसर कैलकुलेट करो। ठीक है, जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद दोस्तों बात करते हैं श्रंक स्केल। श्रंक स्केल से रिलेटेड ये दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे फॉर्मूले याद कर लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में बहुत ज्यादा काम आएँगे आपके। श्रंक स्केल की वैल्यू किसके बराबर होती है, shrinkage factor into original scale या फिर shrunk scale upon original scale. इस फॉर्मूले से आप एक और क्या यूज कर सकते हो, shrunk scale Shrunk scale upon original scale, shrunk scale upon original scale is equal to shrinkage factor. और श्रिंकेज फैक्टर और श्रिंकेज रेशियो ये किसके बराबर होता है? Shrunk length upon actual length. तो इन दोनों को भी आप रिलेट कर सकते हैं। इन दोनों को कैसे रिलेट कर सकते हैं कि इसको इसके बराबर रख दो, कि अगर क्वेश्चन ऐसा आता है जिस क्वेश्चन के अंदर आपको श्रिंक लेंथ, श्रंक करने के बाद लेंथ दे रखी है, आपको उसकी ट्रू लेंथ दे रखी है, श्रंक स्केल दे रखा है, ओरिजिनल स्केल पूछे, so this is equal to this आपको बस पुट करना है सिंपली। तो क्वेश्चंस अब तक जो पूछे गए हैं वो कैसे क्वेश्चन है? श्रंक स्केल कैलकुलेट करवाया है आपसे या श्रिंकेज फैक्टर कैलकुलेट करवाया है, और एक इन दोनों को यूज करवा के आपसे कैलकुलेट करवा सकता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा हुआ है। Which of the following statement is correct for estimating the corrected area from a map of shrinkage factor F? तो श्रिंकेज फैक्टर जो है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? वो inversely proportional to the square of F के बराबर होता है। Shrinkage factor is equal to shrunk length upon actual length. तो ये वाला फॉर्मूला आपको बेसिकली याद करना है। जो ये क्वेश्चन पूछा है ये ईएससी के अंदर क्वेश्चन पूछा था, इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो correct distance on map in terms of original measure distance on map upon shrinkage factor, इनका यूज करते हुए करेक्ट एरिया की बात करें तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, वॉल्यूम की बात करेंगे तो इसका क्यूब हो जाएगा। एरिया पूछा है आपसे तो एरिया के केस में स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो जेई एग्जाम्स के लिए बस आपको ये दो चीजें अगर आप याद रख लेंगे तो बात बन जाएगी। और लास्ट ईयर अगर एसएससी की मैं बात करूं 2019-20 के अंदर की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही सिंपल सा जो क्लास के अंदर अपने एक एग्जांपल इस टॉपिक को समझने के लिए करते हैं वही एग्जांपल से रिलेटेड डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया था। 9.7 वाला और 10 वाला जो हम क्वेश्चन करते हैं तो वो सेम एज इट इज वही आपसे पूछा था। If the shrinkage factor is 15 by 16 and original scale is 1 by 1500, तो श्रंक स्केल जो है वो किसके बराबर होगा? Shrunk scale is equal to shrinkage factor into original scale. तो बस आपको दोनों को मल्टीप्लाई करना है और यहां से प्रोपोर्शन आ जाएगा आपका 1 centimetre is equal to 16 metre. Next, ये वाला जो क्वेश्चन हम समझते हैं कैलकुलेशंस करने के लिए, ये कह लीजिए मेंस टाइप का जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा, तो इस क्वेश्चन के अंदर इतनी सी पोर्शन ये वाला, ये एज इट इज एग्जाम्स में पूछ लिया आपसे। श्रिंकेज फैक्टर और श्रिंकेज रेशियो सेम डेटा 9.7 और 10, तो जो हम पढ़ते हैं वर्सेस एग्जाम्स में कितना सा पोर्शन पूछ लेता है। तो जो मेंस के जो भी क्वेश्चंस हम करते हैं उनका फायदा बस ये होता है कि एक मेंस का क्वेश्चन करेंगे तो बहुत सारे प्री के जो पार्ट हैं वो उसमें कवर होते हैं। हालांकि एग्जाम टाइम में जाके ऐसे मेंस की प्रैक्टिस नहीं कर सकते हम ऑब्वियसली, तब हमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के ऊपर स्टिक रहना होगा उस एग्जाम के पैटर्न के अकॉर्डिंग ही, लेकिन जब डिटेल में पढ़ रहे होते हैं उस वक्त की बात बता रहा हूँ। नेक्स्ट, तो अभी इस क्वेश्चन को अभी के लिए रहने देते, पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, क्लासेस में हमने डिटेल में किया ही हुआ है। Geodetic survey is different from plane surveying because of. Geodetic surveying क्यों डिफरेंट है? क्योंकि जियोडेटिक surveying में कर्वेचर ऑफ अर्थ को कंसीडर किया जाता है। हाइड्रोग्राफिक surveys की बात करें तो लार्ज वाटर बॉडीज से रिलेटेड होता है। मेन प्रिंसिपल ऑफ सर्वे की अगर हम बात करेंगे तो it is working from whole to part. The curvature of earth is taken into account अगर 195 किलोमीटर स्क्वायर, अगर 195.5 किलोमीटर स्क्वायर से छोटा एरिया होगा तो इतना खास इंपैक्ट नहीं क्रिएट करता है वो। अर्थ का कर्वेचर जो है वो उतने हमारी कैलकुलेशंस में कोई खास इंपैक्ट नहीं क्रिएट करता है, लेकिन इसके बाद करता है। तो एज पर द डेटा के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो 195 वाला होना चाहिए था या 200 किलोमीटर होना चाहिए था, तो 200 किलोमीटर स्क्वायर ऑप्शन में नहीं है तो 260 हम यूज कर लेंगे। Next question, difference in length of an arc and its subtended chord, question already ये देख चुके हैं। एक्यूरेसी एंड एरर से रिलेटेड अगर हम बात करें तो एक्यूरेसी जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, और एक्यूरेसी और एरर के अंदर अगर हम देखें तो प्रिसीजन क्या होता है, एक्यूरेसी क्या होता है, इन दोनों में बेसिक सा डिफरेंस होता है। प्रिसीजन होता है कि कितना डिग्री ऑफ परफेक्शन हमने यूज किया, एक्यूरेसी है कितना ऑब्टेन हुआ। जैसे प्रिसीजन क्या है कि आप कितना प्रिसाइजली चीजों को पढ़ रहे हैं, क्या क्या चीजें कवर कर रहे हैं, थ्योरी भी कर रहे हैं, क्वेश्चंस भी कर रहे हैं, कोड के प्रोविजंस भी कर रहे हैं और इंपॉर्टेंट डेटा है वो भी याद कर रहे हैं, तो ये आपका प्रिसीजन है, कितना प्रिसाइजली आप पढ़ रहे हैं सारी चीजें नोट करते हुए। और एक्यूरेसी क्या है कि जब हम क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं तो कितना एक्चुअल में हम उसका यूज कर पा रहे हैं। तो degree of perfection obtained is accuracy और कितना आपने यूज किया है दैट इज प्रिसीजन। और एक्यूरेसी किसके ऊपर डिपेंड करती है, इंस्ट्रूमेंट कितना प्रिसाइज है, मेथड्स कितने प्रिसाइज यूज किए हैं, प्लानिंग कितनी अच्छी है, एक्सपीरियंस कितना है सर्वेयर का, इन सब पे डिपेंड कर जाएगा। द मैक्सिमम एरर ड्राइंग के अंदर जो है that should not be greater than 0.25। Next, उसके बाद मिस्टेक और एरर से रिलेटेड आपको क्या याद रखना है, मिस्टेक और एरर से रिलेटेड आपको याद रखना है एबीसीडी। एबीसीडी के अंदर क्या आता है, पहले ई आता है, फिर उसके बाद क्या आता है, एम आता है, फिर उसके बाद टी आता है। Error is equal to measured value minus true value. इतना सा अगर आपको याद रह जाएगा तो बहुत सारे क्वेश्चंस आप कर लेंगे डायरेक्टली, अगर आपको फॉर्मूले याद भी नहीं है, जैसे स्लोप करेक्शन वाले जो होते हैं तो उन केसेस में आप इजीली कर सकते हैं। Measured value minus true value, correction इसका जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा। फिर उसके बाद एरर्स किस किस टाइप के होते हैं, इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस कैसे होते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं कि ऐसे कौन से एरर हैं जिन एरर्स के जो सर्वेयर है वो उसको कंट्रोल नहीं कर सकता है, तो वो कौन से है, एक्सीडेंटल एरर है या कंपनसेटिंग एरर है। तो मिस्टेक्स और जो आपके सिस्टमेटिक एरर हैं इनको हम इजीली वैसे भी देख सकते हैं और एलिमिनेट किया जा सकता है। अगर हमें पता लग गया कि एक चेन जो है वो 10 सेंटीमीटर बड़ी है, यानी कि हर बार रीडिंग जो है वो हमें 10 सेंटीमीटर के करस्पॉन्डिंग गलत बता रही है, तो हम अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं। जो भी हमारे जितने नंबर ऑफ टाइम्स उसको मेजर किया है तो हर नंबर, हर लेंथ के अंदर उस करेक्शन को हम अप्लाई कर लेंगे, तो ये तो किया जा सकता है। मिस्टेक्स की बात करें तो एक्सपीरियंस कम है, अटेंशन नहीं दिया, ध्यान नहीं दिया, पुअर जजमेंट, इनकी वजह से अगर आपने कोई गलतियां कर दी वैल्यूज में तो उन्हें भी कुछ हद तक कंट्रोल कर सकते हैं, हटाया जा सकता है। लेकिन कंपनसेटिंग या फिर एक्सीडेंटल एरर्स जो हैं वो आ ही जाते हैं, ये सर्वेयर की लिमिट्स के बियॉन्ड होते हैं और ये इन इनसे रिलेटेड हम थ्योरीज देते हैं या फिर जिन्हें हम कहते हैं थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी। तो थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड क्या क्वेश्चन बनेगा, ऑल ऑफ द अबव वाला बनेगा, जिसके अंदर ये कहेंगे छोटे एरर होने के चांसेस, छोटी गलतियां होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, बड़ी गलतियां होने के चांसेस जो हैं वो कम होते हैं। जितने पॉजिटिव एरर होंगे उतने ही नेगेटिव एरर होंगे, इनकी प्रोबेबिलिटी बराबर है। तो ये बातें जो आम इंसान को भी पता होती हैं, बस वो किताबों में लिख दी जाती हैं, तो वो थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी बन जाती है। ठीक है, हाँ, ये सभी के लिए हेल्पफुल है, जो भी एग्जाम में आप पढ़ें सभी के लिए हेल्पफुल है। और अगर स्टेट एग्जाम्स की मैं बात करूं, जो स्टेट के जेई के एग्जाम्स होते हैं उनके अंदर ईएससी से रिलेटेड क्वेश्चन जो आए हुए होते हैं प्रीवियस ईयर के, बहुत सिंपल वाले, वो पूछे जाते हैं। और वही आपकी जो किताबें होती है, कुछ कुछ किताबें जिनमें आप ऐसे देखते हैं ना कि सो एंड सो स्टेट का एग्जाम है तो इस बुक में से बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो वो जो बुक है उसमें क्या होता है, उसमें प्रीवियस ईयर इंजीनियरिंग सर्विसेज के और आपके जो सिविल सर्विसेज के क्वेश्चन है वही उसके अंदर दिए हुए होते हैं। और जो बिल्कुल सिंपल वाले होते हैं जिसे जेई एग्जाम में डाला जा सकता है, एक मैच द फॉलोइंग है ईएससी का, उसमें चार क्वेश्चंस हैं मान लीजिए, उन चारों को ब्रेक करके जेई के चार क्वेश्चंस बना दिए, उसमें चार पार्ट थे, मैच करो ए को, बी को, सी को, डी को, वन टू थ्री फोर से मैच करो, तो वही चार के चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बना के जेई एग्जाम्स में यूज कर लिए जाते हैं। तो ऐसा ही होता है। अब मोस्ट प्रोबेबल एरर या इनसे रिलेटेड जो आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है वो है कि एरर जो है probable error of mean is equal to single upon root n. तो सिंपल सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसके ऊपर पूछ सकता है आपसे, अगर जेई एग्जाम की या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की मैं बात करूं, E M is equal to E S upon root n, बस ये इतना सा फॉर्मूला आपको याद रखना है। क्वेश्चंस में वैल्यूज दे रखी होंगी, पुट करना है और आंसर आ जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। उसके बाद ये मेंस का क्वेश्चन है, जब हमने डिटेल में पढ़ा था तब हमने इसको डिस्कस किया था कि कैसे कैलकुलेट करना है, ऑब्जेक्टिव में ये नहीं आएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अब आ जाते हैं मेजरमेंट्स या फिर लीनियर surveying. लीनियर surveying के अंदर पेसिंग क्या होता है, पैसोमीटर, पीडोमीटर, ऑडोमीटर, चेनिंग, ये जब बातें करते हैं हम कि मेंस में अगर कोई क्वेश्चन आ जाए write a short note on linear measurement devices या उनके ऊपर, तो आपको इनको फिर एक्सप्लेन करके लिखना है। ऑब्जेक्टिव में इनसे रिलेटेड क्या क्वेश्चन आता है, ऑब्जेक्टिव में आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, एक फॉलोवर है, एक लीडर है, फॉलोवर के हाथ में इतने इतने एरो हैं, लीडर के हाथ में इतने एरो हैं, तो कितना डिस्टेंस मेजर किया जा चुका है। तो लीडर जो है वो एरो रखेगा, फॉलोवर उसको कलेक्ट करता जाएगा। एक चेन लेंथ मेजर कर ली तो वो फॉलोवर यहाँ से यहाँ आएगा, एक एरो उठा लेगा और लीडर यहाँ से आगे चला जाएगा। आगे जाके जहाँ पर चेन लेंथ खत्म हो गई वहाँ पे ये और एरो रख देगा। तो फॉलोवर के हाथ में जितने एरो होते हैं उससे हम बताते हैं, इसके हाथ में जितने एरर होंगे उससे हम बताएँगे कि कितने चेन लेंथ मेजर किए जा चुके हैं। ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अब तक पूछे गए हैं। Next, procedure in chain surveying, इनसे रिलेटेड डेफिनेशंस पूछते हैं। जैसे डेफिनेशन में आपसे पूछते हैं कि मेन जो सर्वे लाइंस हैं इन पे अगर कोई दो पॉइंट्स हैं और इनको ज्वाइन करने वाली लाइन है तो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं tie line, subsidiary line, auxiliary line बोलते हैं। मेन स्टेशंस वो पॉइंट्स जो हैं जो आपको कॉर्नर्स ऑफ या फिर वर्टाइसेस ऑफ ट्रायंगल बनाते हैं, या इनको ज्वाइन करने वाली मेन सर्वे लाइन हो जाती है। फिर उसके बाद tie stations, in main survey line के ऊपर जो स्टेशंस होते हैं वो टाई स्टेशंस होते हैं। इनको ज्वाइन करने वाली जो लाइंस होती हैं वो क्या कहलाती हैं, टाई लाइंस कहलाती हैं। बेस लाइन जो पूरे एरिया के सेंट्रल रीजन के थ्रू पास करे, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि लगभग लगभग दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, या मेन सेंट्रल पोर्शन से जानी चाहिए, ये डेफिनेशन है बेस लाइन की। चेक लाइन या प्रूफ लाइन वो लाइंस होती हैं जो ऑलरेडी हमने ड्राइंग के अंदर प्लॉट कर रखे हैं और फील्ड के ऊपर कोई भी दो पॉइंट सेलेक्ट करके, ड्राइंग पे दो पॉइंट सेलेक्ट करके उनको कंपेयर करते हैं हम कि क्या एक्चुअल में जो डिस्टेंसेस आ रहे हैं वो सही आ रहे हैं या नहीं। स्पीड सही है, ज्यादा हो रही है? Chainage is what is chainage, ऐसा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है ये आपसे पूछ लेता है। तो चेनेज कितना डिस्टेंस मेजर किया जा चुका है, अब तक कितनी प्रोग्रेस हुई है, यही चेनेज है। Next, well condition triangle. Well condition triangle की क्या क्या कंडीशंस है? All good, perfect. Well condition triangle जो है, यानी कि एक ऐसा ट्रायंगल जिसके अंदर दो लाइंस का इंटरसेक्शन आपको क्लियर कट अच्छे से दिख पाए। अगर मैं एक ऐसा बोलूं, ये भी तो एक ट्रायंगल ही है, ये भी एक ट्रायंगल ही है, लेकिन इस ट्रायंगल के अंदर इस, इस साइड पे अगर मैं आके देखूँ तो एंगल इतना छोटा है कि मुझे पता नहीं लग पा रहा कि ये दोनों लाइंस यहाँ पर इंटरसेक्ट की, यहाँ पर इंटरसेक्ट की, यहाँ पर इंटरसेक्ट की, कहाँ पर इंटरसेक्ट की। तो क्लियर इंटरसेक्शन ऑफ लाइंस जो है वो नहीं ऑब्जर्व करने को मिल रहा है। एंगल की वैल्यू बहुत छोटी हो जाए तब भी, एंगल की वैल्यू बहुत बड़ी भी हो जाए, तो अगर एक लाइन यहाँ से आ रही थी, दूसरी लाइन यहाँ से आ रही थी और इनको यहाँ पर ऐसे इंटरसेक्ट करवा दिया, तो इनके अंदर भी यहाँ पर क्लियरली नहीं पता लग पाएगा कि यहाँ इंटरसेक्ट की, यहाँ इंटरसेक्ट की, यहाँ की, यहाँ की। तो जब एंगल की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाएगी उस केस में भी हमें नहीं पता लग पाएगा। तो अगर एक अच्छा ट्रायंगल है जिसके अंदर, या फिर आप ये कहिए कि surveying के अंदर जब आप यूज करेंगे तो 30 डिग्री से 120 डिग्री के बीच में ही हो, ना इससे कम ना इससे ज्यादा, तो उस ट्रायंगल को हम बोल देंगे कि वो क्या है, वो एक अच्छा ट्रायंगल है हमारे लिए।
नेक्स्ट, चेन की लेंथ पता होनी ही चाहिए आपको। रेवेन्यू चेन कितना, गंटर चेन कितना, इंजीनियर्स और मीट्रिक चेन। मीट्रिक चेन तो आसान है, मीट्रिक चेन जितने मीटर की होगी, एक मीटर के अंदर कितने लिंक होते हैं उसमें 5 लिंक होते हैं, एक मीटर के अंदर 5 लिंक होंगे। तो 20 मीटर की है तो 100 लिंक, 30 मीटर की है तो 150 लिंक। ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं। रेवेन्यू चेन 33 फीट 16 लिंक होते हैं, गंटर चेन और सर्वेयर चेन 66 फीट 100 लिंक्स इसके अंदर होते हैं। इंजीनियरिंग चेन 100 फीट होते हैं और 100 लिंक्स इसके अंदर होते हैं। ऑब्जेक्टिव में ये आपसे पूछा गया है अब तक। इंजीनियरिंग सर्विसेज के अंदर नीचे जो नोट के अंदर पॉइंट्स हैं ये भी पूछे हुए हैं, तो आने वाले टाइम के अंदर आपसे जो स्टेट के आपके एग्जाम है उनके अंदर भी पूछ सकता है आपसे। तो 1 माइल के अंदर 1.6 किलोमीटर्स होते हैं या फिर 80 घंटा चेन जो है वो प्रेजेंट होती हैं। 1 एकड़ के अंदर 40-46 मीटर स्क्वायर जो है एरिया होता है, या 10 इंटू घंटा चेन का स्क्वायर इसके बराबर डिस्टेंस प्रेजेंट होता है। एक यार्ड में 3 फीट होते हैं लगभग। तो ये भी आप इनको जरूर नजर रखिएगा इनके ऊपर, क्योंकि अगर ईएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ये पूछा गया है ना, तो स्टेट के जो आपके एग्जाम्स हैं उनमें डायरेक्टली पूछेगा। और ये भी भूल जाइए कि ईएससी में तो 2005 में पूछा था ये, अब थोड़े ना पूछेगा, अब तो इतने साल हो चुके हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, टॉपिक वही है, वैल्यूज़ वही हैं, सिलेबस वही है। और अगर डिस्टेंसेस की बात करें तो आज कुछ चेंज थोड़े ना हो गया कि one, one mile is equal to 1.6 kilometre है, तब था तो आज भी उतना ही है। तो क्वेश्चन पूछा जा ही सकता है। चलो नेक्स्ट, हाँ रिकॉर्डेड क्लास तो नहीं है आपका, पहले का क्लास देखें आप, जब लास्ट क्लास हुआ होगा तब से लेके अब तक सिलेबस भी चेंज नहीं हुआ है, surveying भी चेंज नहीं हुई है, ये जो डिस्टेंसेस हैं और यूनिट्स का जो सिस्टम है वो भी चेंज नहीं हुआ है। तो दोस्त यही होगा, यही पढ़ना पड़ेगा। आप आएंगे कल को, आपके बच्चों को भी आपने गलती से इंजीनियरिंग दिला दी तो भी जो बेस है वो तो वही रहेगा। चलिए नेक्स्ट, फिर उसके बाद टाइप्स ऑफ टेप्स, एरो या जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये क्या होते हैं, इनसे रिलेटेड सिंपल से question, what is ranging rod या रेंजिंग रॉड का यूज क्या है, रेंजिंग के काम में आती हैं। तो इस तरीके से offset rod special type of ranging rod है जिसके अंदर यहाँ पर एक कट बना होगा या ग्रूव बना होगा, 90 डिग्री के अंदर आपको ऑफसेट लेने में मदद करता है। फिर उसके बाद maximum length of an offset depends upon option A scale of plotting, nature of ground, accuracy defined, all of the above. तो ऑल ऑफ द अबव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ से आप 90 डिग्री के अलावा 45 और 135 डिग्री पे भी एंगल ले सकते हो, ये इसकी खास बात है। ऑप्टिकल स्क्वायर जो है वो डबल रिफ्लेक्शन के प्रिंसिपल पे बेस्ड होता है। प्रिज्म स्क्वायर सेम होता है, बस इसके अंदर यहाँ पर प्रिज्म लगा होता है ऑप्टिकल स्क्वायर के जगह।
ऑप्टिकल स्क्वायर की तरह ही होता है, बस उसमें प्रिज्म लगा होता है मिरर्स की जगह। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछता है वो ये है कि इस ऑप्टिकल स्क्वायर के अंदर दो मिरर्स लगे हुए होते हैं, उनके बीच का एंगल कितना होता है? तो उन दोनों मिरर्स के बीच का एंगल जो होता है वो होता है 45 डिग्री। 45 डिग्री होता है। यहाँ से इंसिडेंट रे आई, इसके ऊपर आई, इससे रिफ्लेक्ट हो गई। तो ये दोनों जो मिरर थे, ये दोनों मिरर 45 डिग्री पर एक दूसरे के साथ अलाइन थे। इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड रे जो है वो 90 डिग्री पे वो निकल जाती है। नेक्स्ट, उसके बाद बात आती है रेंजिंग की। रेंजिंग के अंदर दो टाइप की ranging, direct ranging, indirect ranging. Direct ranging के अंदर तो आप यहाँ पे खड़े हुए, आपका एक दोस्त यहाँ पे था, एक तीसरा दोस्त बुलाया, उसको आपने यहाँ पे अलाइन कर दिया सच that ये तीनों एक ही लाइन में दिख रहे हैं। तो एक स्ट्रेट लाइन आपने यहाँ पर अगर बनानी है फील्ड में तो उसके लिए रेंजिंग की जरूरत पड़ती है। इनडायरेक्ट रेंजिंग के अंदर क्या होगा, आपका दोस्त ए जो है वो यहाँ पे खड़ा है, एक दोस्त बी जो है वो इस तरफ है। ए और बी एक दूसरे को डायरेक्टली देख नहीं सकते हैं, तो दो और दोस्त आएंगे मदद करने के लिए, सी और डी। और फिर वो कैसे करेंगे मदद, ये सी को यहां से ये भी दिख रहा है, ये भी दिख रहा है, डी को यहां से ए भी दिख रहा है, बी भी दिख रहा है, तो ये एक दूसरे को मदद करेंगे अलाइन होने में। कैसे मदद करेंगे कि अब टॉप व्यू से ऑब्जर्व करना है, आप एकदम ऊपर टॉप व्यू से अगर देख रहे हैं तो टॉप व्यू से क्या करेंगे, ए यहां पे खड़ा था, बी यहां पे था, ए यहां था और बी यहां था, एक स्ट्रेट लाइन में इनको अलाइन करना है, सी और डी यहां पे थे। तो अब, अब ये डी देखेगा, डी बोलेगा सी को कि तुम इधर आ जाओ थोड़ा सा, ठीक है, तुम एक स्ट्रेट लाइन के अंदर अलाइन हो जाओ, तुम थोड़ा सा आगे आ जाओ। डी ने इसको ऐसे देखा कि डी को ए और सी ये यहां से दिखाई दे रहे हैं। फिर उसके बाद इस सी ने कहा कि तुम डी इधर मूव कर जाओ ताकि तुम एक ऐसे स्ट्रेट लाइन में ऐसे अलाइन हो जाओ, बी और तुम एक लाइन में दिखाई दो, तो डी यहां से यहां आ जाएगा। फिर डी सी को बोलेगा कि नहीं तुम थोड़ा सा और सीधे नहीं दिख रहे, तुम थोड़ा सा और इधर आओ, तो वो थोड़ा सा और नीचे सी आ जाएगा। फिर सी डी को बोलेगा तुम भी इधर आ जाओ। तो इस तरीके से अलाइन होते होते ये बी और जो ए है इनकी एक स्ट्रेट लाइन जो है वो हम अलाइन कर सकते हैं। Clear? When it is not possible to chain around the obstacle, जैसे कि कोई रिवर के केस में होता है यहां पर, तो ये कैसा केस हो जाता है कि आप देख तो पा रहे हैं लेकिन चेनिंग नहीं कर पा रहे हैं। अगर कोई रिवर है यहां पर तो रिवर के थ्रू एक जगह यहां पर हुई, एक जगह आप यहां पर खड़े हैं, तो आप डायरेक्टली देख तो सकते हैं, रेंजिंग तो कर सकते हैं, दो पॉइंट्स को एक स्ट्रेट लाइन के अंदर अलाइन तो कर सकते हैं, लेकिन चेनिज नहीं किया जा सकता। यहां से डिस्टेंस आप इसके थ्रू मेजर जो है वो नहीं कर पाएंगे।
In chain surveying field work जो है वो किससे रिलेटेड होता है? लीनियर मेजरमेंट से ही रिलेटेड होता है। अब करेक्शंस की अगर हम बात करें तो इन पर ज्यादा समय यहाँ पर नहीं देंगे क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इसमें आपको बस एक छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है कि ट्रू लेंथ अगर आपको पता करनी है तो measured length into incorrect length of the tape upon designated, या फिर जब नहीं खरीद के लाते हैं तो कितने मीटर की थी वो, वो आपको पुट करना है। तो ट्रू लेंथ या फिर करेक्ट लेंथ जो है वो आपकी मेजर्ड लेंथ, ट्रू लेंथ जो है वो किसके बराबर होगा? Measured length into incorrect length of tape upon designated length of tape. तो बस डायरेक्ट आपको इसी के ऊपर चलना है, ये एक फॉर्मूला याद रख लेना है। बाकी इससे रिलेटेड अगर इनके ऊपर जाएंगे आप कि कैसे आपने इसको मेजर किया, पहले वाले डिस्टेंस को क्या माना, फिर उसके बाद नेक्स्ट जो आपका एब्सोल्यूट डिस्टेंस है उसको क्या माना, इनके अकॉर्डिंग करेंगे, कंफ्यूजन्स होती हैं। सिंपल मानकर चलें आप, ये फॉर्मूला याद रख लीजिए। अब कब पॉजिटिव होगा कब नेगेटिव होगा, छोटे छोटे एग्जाम्पल से भी आप इनको याद रख सकते हैं कि अगर 20 मीटर की चेन थी, अब वो 20.1 की हो गई है, तो एक 20.1 के डिस्टेंस को वो 20 मीटर बताएगा, यानी कि डिस्टेंस कम बताएगा। तो आपको उसको करेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो ऐसे आप वहां पर लॉजिकली बस यूज करके और प्लस माइनस क्या आंसर आ रहा है वो आप बता सकते हैं। True length 500 metre measured by 20 metre was reported to be 502, formula use करना है आपको, एक्चुअल लेंथ उसकी आ जाएगी। इसमें जो डिफिकल्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो डिफिकल्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या होगा, वैसे डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा बस इसके ऊपर ध्यान देना है, फोकस करना है। ये क्या कर क्या रहे हैं आप चैट में बताएं। अब पढ़ाई लिखाई पे ध्यान है, इधर उधर की बातों पे ध्यान है, आपस में लगे हुए हैं आप यहाँ पे घर घर की बातें करने में। देखिए नेक्स्ट टाइप के जो क्वेश्चन है ध्यान दे लीजिए। एक बात बताओ, सिंपल सी चीज़ है, अगर आप पूरा दिन investment investment investment, stock market, ये मार्केट, ट्रेडिंग, ये सब करते रहेंगे, ठीक है, म्यूचुअल फंड्स या फिर crypto currency etcetera etcetera etcetera, और कमा हम कुछ रहे नहीं है, तो इन्वेस्ट क्या करेंगे?
ठीक है, समझ रहे हैं आप कि हमारे पास अर्निंग कुछ आ नहीं रही है और बातें हम किसकी कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट की कर रहे हैं। वैसे ही बातें हो रही हैं घर घर की, और जो बेस है उसका कि हमारा करियर बनाना है, हमें एक अर्निंग आनी चाहिए, एक अच्छा लाइफस्टाइल होना चाहिए, एक फ्यूचर सिक्योर है वो होना चाहिए, उसके बाद घर घर की बातें कर पाएंगे ना, कौन रिप्लाई कर रहा है, कौन इग्नोर कर रहा है, क्यों नहीं रिप्लाई कर रहे, क्या बात हो गई, क्यों परेशान हो रहे हैं, है ना। तो ये सारी बातें का फा-, स-, सब बातों का फायदा तब होगा जब आपके पास एक बेस तो हो एटलीस्ट। ठीक है, समझ पा रहे हैं? तो पहले करियर पे, फ्यूचर पे आप फोकस कर लीजिए, रिप्लाई अपने आप आने शुरू हो जाएंगे। और यहाँ पढ़ाई लिखाई में कौन से रिप्लाई ढूंढ रहे हैं भाई, सोशल मीडिया है, इंस्टाग्राम है, बहुत सारी जगह है, वहां पर जाएं। चलो शुरू करते हैं। तो क्वेश्चंस के ऊपर बात कर रहे थे हम कि कैसे क्वेश्चंस जो है आपसे, देखिए क्वेश्चंस कैसे पूछते हैं। क्वेश्चंस ऐसे पूछेंगे कि सुबह सुबह आप गए, नई चेन या टेप जो है वो आपने दी अपने दोस्त को, आप तो काम करते नहीं या दोस्त से करवाएंगे, तो आपने अपने दोस्त को बोला कि जाओ ये ले जाओ, चेन लेके जाओ और surveying करो आज पूरा दिन। तो उसने करना शुरू किया, लेकिन आपका दोस्त है तो आपको पता ही है, पूरा भरोसा है उसके ऊपर कि वो अच्छे से काम कभी करेगा नहीं। तो नई जो चेन या टेप जो आपने उसको दी थी, तो उसने ए से बी तक मेजर किया, फिर उसने बी से लेके सी तक डिस्टेंस मेजर किया, और मान लीजिए सी से डी भी कर लिया। तो अब चेन जो थी या टेप जो थी वो आपने उसको दी थी 20 मीटर की, फिर जब तक उसने बी तक डिस्टेंस मेजर किया उसको उसने खींच खींच के कर दिया 20.1 मीटर का, फिर उसके बाद यहां तक पहुंचा तो 20.15 का कर दिया, फिर उसके बाद यहां पर 20.3 की हो गई मान लीजिए, जब तक डी डिस्टेंस तक मेजर किया गया। तो बस ऐसे केसेस में आपको जो डिस्टेंस मेजर करना होता है वो डिस्टेंस कैसे मेजर करना है कि true distance between A and D कितना है। तो मान लीजिए उसने यहां से यहां मेजर करके बताया कि 1000 मीटर है, यहां से यहां उसने बताया कि ये 1500 मीटर है, और यहां से यहां उसने बताया कि ये 2000 मीटर डिस्टेंस है। तो अब आपको ट्रू डिस्टेंस बताना है ए से लेके डी का, तो आपको हर एक का इंडिविजुअल बताना होगा। अब आप मुझे ये बताएं कि जब टेप नहीं थी तब तो वो 20 मीटर की थी, बी तक पहुंचते पहुंचते वो कितनी हो गई, 20.1 हो गई। तो ए से लेके बी तक का जो डिस्टेंस मेजर किया गया होगा उसमें एट एन एवरेज टेप की लेंथ कितनी रही, एट एन एवरेज टेप की लेंथ उसमें कितनी रही, तो 20 प्लस 20.1 डिवाइडेड बाय 2, it means यहां पर लेंथ रही उसकी 20.05 मीटर। एवरेज ले लेंगे ना कि कहां से कहां तक कितनी रही एट एन एवरेज, तो 20 से लेके 20.1 इसके बीच में 20.05 रही होगी। फिर 20.1 से लेके 20.15 इन दोनों का एवरेज ले लीजिए, 20.125 और फिर इन दोनों का मिड ले लीजिए 20.225। अब आपको पता है एक ही फॉर्मूला यूज करना है। क्या यूज करना है आपको कि true length is equal to कितना मेजर किया है आपने, measured length multiplied by incorrect length of tape upon designated या करेक्ट लेंथ ऑफ टेप। तो सारे इंडिविजुअल वैल्यूज आप इनके कैलकुलेट कर लीजिए, जैसे टोटल लेंथ या फिर लेंथ ए से लेके डी तक, और कौन से वाली की बात कर रहे हैं, ट्रू वाली, वो किसके बराबर होगी, यहां कितनी मेजर की, मेजर्ड लेंथ है 1000 इंटू इनकरेक्ट लेंथ कितनी 20.05 डिवाइडेड बाय करेक्ट कितनी 20 प्लस नेक्स्ट डिस्टेंस कितना मेजर किया गया, measured length into incorrect length इस बी से लेके सी के बीच में कितनी है 20.125 अपॉन 20 प्लस सी से लेके डी तक डिस्टेंस कितना है, मेजर जो किया गया वो 2000 into incorrect length 20.225 upon designated length 20। तो यहां से सम कर लीजिए और आ जाएगा आपका आंसर। तो ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकता है, ज्यादा से ज्यादा टफ करना होगा तो। आंसर कितना आ रहा है बता दीजिए। 45 34.375 परफेक्ट, वेरी गुड। अभिनंदन, मंजीत, प्रज्ञा, पूजा, नवीन, शेफाली, सुरेखा, संजीव, वंदना, परफेक्ट।
चलो आगे बढ़े। सुभाष, सोमपाल, महेंद्र जी, बहुत बढ़िया, परफेक्ट। चलिए, सोनू, रोहित जी, संतोष, सुनीता, सुरजीत, परफेक्ट, बहुत बढ़िया। तो बस इसी तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, सिंपल है, बिल्कुल बेसिक फॉर्मूले याद रखने हैं आपको, बाकी आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। करेक्शन फॉर स्लोप की अगर हम बात करें तो आपको error is equal to measured value minus true value अगर पता है तो करेक्शन जो है वो इजीली आप पता कर सकते हैं। आपको पता है स्लोप के अलोंग जो लेंथ मेजर की जाएगी वो जाहिर सी बात है वो ज्यादा ही होगी एज कंपेयर टू जितना आपको ये डायरेक्ट दो पॉइंट्स के बीच में लेंथ मेजर करना है। तो बस सिंपल आप इस तरीके से कैलकुलेट कर लीजिएगा। कैसे कैलकुलेट करना है इसको, अगर आपको ये लेंथ कैलकुलेट करनी थी, एंगल थीटा था, ये मेजर कर लिया आपने, तो error is equal to measured value, error is equal to measured value minus true value. अगर करेक्शन की बात करेंगे तो true value minus measured value. True value कितनी होनी चाहिए, एल कॉस थीटा होनी चाहिए, और मेजर कितनी कर लिया आपने, एल मेजर कर लिया, तो बस करेक्शन आ गया, उसको अप्लाई कर दो। चलो नेक्स्ट, हाँ जी, करेक्शन कैसा होगा इसका? इसका करेक्शन हमेशा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव करेक्शन क्यों होगा? क्योंकि आपने डिस्टेंस, सॉरी पॉजिटिव करेक्शन थोड़ी ना होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस ज्यादा बताया है तो कम करेंगे उसे। कम करने के लिए एरर करेक्शन जो है वो कैसा होगा, करेक्शन आपका होगा नेगेटिव, ज्यादा बता रहे हैं ना आप, तो उसको सही करने के लिए कैसा होगा, एरर पॉजिटिव होगा, करेक्शन नेगेटिव होगा, ये ठीक है। चलो नेक्स्ट, करेक्शन फॉर स्लोप का आपको छोटा सा फॉर्मूला ये याद रखना है, लास्ट ईयर क्वेश्चन के अंदर आया हुआ है। लास्ट ईयर क्या हर बार क्वेश्चन में पूछ लेता है, फॉर्मूला भी पूछा हुआ है इसका, H square upon two L, या फिर आपको ये बोल देगा कि दो मीटर जो है उसको ऊपर उठा के पकड़ रखा है, आपका दोस्त है ऑब्वियसली, तो एक साइड से आपने चेन या टेप को पकड़ा और दूसरे साइड से आपके दोस्त ने, तो उसने दो मीटर ऊपर से ऐसे पकड़ रखा है, अब ऐसे मेजर कर लिया, तो ये वैल्यू आपको अगर टू मीटर दे रखी है, जो डिस्टेंस आपने मेजर करके बताया वो आपके पास एल है, तो H square upon two L फॉर्मूले में पुट करेंगे, आंसर आएगा। नेक्स्ट, करेक्शन फॉर पुल की अगर हम बात करें तो एक फॉर्मूला हम पढ़ते हैं हुक्स लॉ का, पी एल अपॉन ए, तो सेम फॉर्मूला यहाँ पे यूज करना है कि जो डेजिग्नेटेड यानी कि जो चेन या टेप आपने खरीदी, तो जो मैन्युफैक्चरर है उसने बताया कि इससे ज्यादा आपको इसको नहीं खींचना है, इस लोड से ज्यादा नहीं लगाना है, और आपने क्या कर दिया, अपना बल प्रदर्शन करते हुए आपने उससे और ज्यादा जोर से उसको खींच दिया है, तो जितना एक्सेस में खींचा वो लोड, वो वाले लोड की value into L upon A से आप ये वैल्यू जो है पता कर सकते हैं इजीली। अगर आपने ज्यादा जोर से खींचा है तो करेक्शन जो होगा वो कैसा होगा, If P is greater than the standard load, तो जो पुल है आपका, जो करेक्शन होगा वो कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। क्यों पॉजिटिव होगा? क्योंकि चेन या टेप को स्ट्रेच कर दिया है, आप जो डिस्टेंस बता रहे हैं वो कम बता रहे हैं आप, तो इस वजह से ऐड करना पड़ेगा कुछ। नेक्स्ट, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं, प्री में आएगा तो सिंपल फार्मूला यूज करना होगा डायरेक्ट, और कुछ नहीं यूज करना। मेंस में अगर क्वेश्चन आएगा तो मेंस में ये वैल्यूज नहीं देगा, एरिया नहीं देगा, यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी नहीं देगा, इसके लिए आपको और बाकी रिक्वायर्ड डेटा जो है वो दे देगा, उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ईएससी का या गेट का क्वेश्चन आ गया तो उसके अंदर आपको एक दो चीजें और इसमें मिक्स कर देगा, एक दो चीजें और क्या मिक्स कर देगा, उसमें स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल मिक्स कर देगा वो, जिसके अंदर आपको यूज करना होगा E is equal to two G one plus mu, तो आपको म्यू की वैल्यू जो है वो आपको दे देगा, जी की वैल्यू दे देगा, वहां से ई कैलकुलेट करो, फिर उसके बाद इसमें पुट करो। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो हो सकते हैं। लेकिन अगर जेई एग्जाम की बात करें तो direct P, P naught, L, A, E इनकी वैल्यूज देगा, पुट करना है, आंसर आएगा। नेक्स्ट, करेक्शन फॉर टेम्परेचर, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि अल्फा जो होता है वो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, जो कि हमें बताता है कितना स्ट्रेन आएगा पर यूनिट टेम्परेचर चेंज करने पर। तो strain is equal to alpha delta T होता है, change in length upon original length होता है स्ट्रेन, तो अल्फा डेल्टा टी होता है। तो यहां से हमारे पास डेल्टा एल की वैल्यू आ जाती है alpha delta T into L. Same formula use किया जा सकता है करेक्शन फॉर टेम्परेचर के अंदर। टेम्परेचर अगर बढ़ा तो चेन या टेप जो है वो बढ़ जाएगी, 20 मीटर की जो थी वो 20.1 मीटर की हो जाएगी। 20.1 मीटर के डिस्टेंस को वो कितना बताएगी, 20 बताएगी, क्योंकि उसके ऊपर मार्किंग तो वही है ना। अब आपकी चेन या टेप जो है वो खुद हो गई है कितने की, 20.1 मीटर की हो गई है, लेकिन इसके ऊपर जो मार्किंग्स आपकी कर रखी है या जो ग्रेजुएशंस हैं, ये ग्रेजुएशंस तो यही बता रहे हैं ना कि ये 20 मीटर है ये वाला पॉइंट, तो 20.1 मीटर के डिस्टेंस को ये 20 ही बता रहा है इलोंगेट हो जाने के कारण। तो आपको उस डिस्टेंस को करेक्ट करके बताना है। आप मेजर करके क्या बता रहे हैं, मेजर्ड वैल्यू आप तो कह रहे हैं कि जी 20 ही है, जबकि ट्रू वैल्यू है उसकी 20.1। तो एरर जो है वो क्या हो गया, error is equal to measured value minus true value, तो एरर हो गया नेगेटिव। एरर नेगेटिव हुआ तो करेक्शन क्या होगा, पॉजिटिव। या सिंपली देख लीजिए कि 20 मीटर अगर आप बता रहे हैं तो आपको 20.1 बताने के लिए कुछ ऐड करना होगा, तो अगर टेम्परेचर बढ़ाया तो करेक्शन जो है वो पॉजिटिव होगा। अब आपको चेंज इन लेंथ पता लग चुका है, उसी के करस्पॉन्डिंग करेक्शन आपको अप्लाई करना है। अब stress upon strain is equal to Young's modulus of elasticity होता है, तो यहां से अगर आपसे थर्मल स्ट्रेसेस जो है वो पूछे, जो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में हम पढ़ते हैं, तो स्ट्रेस की वैल्यू भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो alpha delta T into E आपका थर्मल स्ट्रेस आ जाएगा। थर्मल स्ट्रेस की दो कंडीशंस होती है ना, पहली कि टेम्परेचर चेंज होना चाहिए, दूसरे रिस्ट्रेन होना चाहिए, फ्री टू एक्सपेंड नहीं हो तभी थर्मल स्ट्रेस आएगा।
नेक्स्ट, करेक्शन फॉर सैग की अगर हम बात करें तो ये दो फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, इनसे रिलेटेड या तो फॉर्मूला ही पूछेगा आपसे, या आपसे ये पूछ लेगा कि वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है या स्क्वायर ऑफ वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है correction for sag. Correction for sag कैसा होता है, पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है। तो करेक्शन फॉर सैग में सीधी सी बात है, आप यहाँ पे खड़े हैं, आपका मित्र यहाँ पे है, डिस्टेंस जो मेजर किया जाना था वो ये डिस्टेंस मेजर किया जाना था, लेकिन चेन या टेप को झुला दिया गया, अच्छे से उसको होल्ड करके नहीं रखा गया, तो उस कारण से डिस्टेंस ज्यादा मेजर किया गया होगा आपने यहाँ से यहाँ तक। 20 मीटर का ये एक्चुअल डिस्टेंस जो रहा होगा, आपने इससे मेजर करके देखा तो 21 मीटर आया। तो अब इसको करेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको करेक्ट करने के लिए आपको कुछ माइनस करना पड़ेगा। तो करेक्शन जो है वो कैसा होता है, इसमें नेगेटिव होगा। करेक्शन कैसा होगा, नेगेटिव होगा। नेक्स्ट, जब आपका चेन या टेप का जो करेक्शन है पुल वाला और सैग वाला, ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दे, तो उस वक्त जो पुल आप लगाते हैं उसे क्या बोलते हैं, नॉर्मल टेंशन बोलते हैं। तो इन दोनों को आप इक्वेट करवा दीजिएगा अगर आपसे क्वेश्चन में ऐसे पूछे, नॉर्मल टेंशन करके क्वेश्चन में आपसे पूछे, जैसा इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि इसमें आपको स्टैंडर्ड पुल दे रखा है, लेंथ दे रखी है, एरिया, ई, सारी वैल्यूज आपको दे रखी हैं, और आपसे ये पूछा है नॉर्मल टेंशन की वैल्यू क्या है, दोनों को इक्वेट करवाना है। नेक्स्ट फटाफट आगे चलते हैं। Correction for mean sea level minus H L upon R formula याद रखना है, डायरेक्ट इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा कि कितनी हाइट के ऊपर आप हैं, अर्थ की रेडियस क्या है, इसका अगर यूज करना है, वैसे तो फॉर्मूले के अंदर इसको ऑलरेडी हमने minus H L by R में आर को 6400 यूज कर रहे हैं। Next correction for misalignment, last year इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, करेक्शन फॉर मिस अलाइनमेंट से रिलेटेड एसएससी के अंदर क्वेश्चन आया था। तो ये इतना बड़ा सा फॉर्मूला याद रखने की जरूरत भी नहीं थी, 2 मीटर का मिस अलाइनमेंट था, यहाँ से यहाँ मेजर करना है, उसने 2 मीटर लेके यहाँ पे चला गया वो, ठीक है, वो 2 मीटर यहाँ चला गया। तो अब डिस्टेंस मेजर किया उसने ये एल वाला, और डिस्टेंस मेजर करना था ए से लेके बी तक, उसने डिस्टेंस ए से सी मेजर कर दिया, मिस अलाइन हो गया, 2 मीटर उस मेन लाइन से मिस अलाइन हो गया। तो सेम ही तो क्वेश्चन बन गया। अब एक ट्रायंगल है, 2 मीटर यहाँ का डिस्टेंस ये वाला मेजर करना था, ये सॉरी ए से बी मेजर करना था, ए से सी मेजर हो गया, तो वही सेम यूज कर सकते हैं आप, स्लोप करेक्शन वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। यहाँ पे स्लोप करेक्शन भी बेसिकली उस ट्रायंगल के लिए ही तो बता रहे हैं, इसी के लिए तो बता रहा है, बस फर्क ये आ गया कि ये हाइट की टर्म्स में बता रहा है और हम उसको हॉरिजॉन्टल प्लेन की टर्म्स में बता रहे हैं, फिर भी ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज तो वही रहेंगी, तो सेम फॉर्मूला भी यूज करते तो आंसर आता आपका।
या सिंपल वो ट्रायंगल वाला थीटा एंगल के अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये मिसअलाइनमेंट वाले फॉर्मूले याद करने की जरूरत नहीं होती, वैसे भी हम इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। टॉलरेंस 20 मीटर के लिए कितनी होती है, प्लस माइनस फाइव एम एम, और 30 मीटर चेन के लिए प्लस माइनस एट एम एम जो टॉलरेंस है वो हम कंसीडर करते हैं। ऑब्जेक्टिव में इस पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। Next, types of surveying, marking of station, इनके लिए अभी ज्यादा जो है यहाँ पर टाइम नहीं देंगे, फटाफट आगे बढ़ेंगे। ऑफसेट्स क्या होते हैं? Lateral measurements made with respect to main survey lines. True length आपको दे रखी है, when this is measured with a 20 metre tape, the length इतनी है आपके पास, करेक्ट लेंथ कितनी होगी उसकी। चलिए जल्दी से आंसर बताइए इसका, फिर आगे बढ़ते हैं। अभी क्वेश्चन क्वेश्चन के ऊपर ही चलेंगे हम, ठीक है, क्वेश्चन पे ही फोकस रखेंगे, कहाँ कहाँ क्वेश्चंस जो हैं पूछते हैं आपसे। देखिए सेम फॉर्मूला आपको यूज करना है, incorrect length upon designated length into measured length आपको करना है। आपको इनकरेक्ट लेंथ जो दे रखी है वो 20.8 दे रखी है, मेजर्ड डिस्टेंस आपको, सॉरी ट्रू लेंथ जो है वो 200 मीटर आपको दे रखी है। फॉर्मूले में पुट करेंगे तो इनकरेक्ट या फिर एक्चुअल लेंथ ऑफ टेप आ जाएगी 19.92। Next, the side of square length was measured as 150। तो इसको दोनों तरीके से कर सकते हैं आप, डिफरेंशिएट करके भी कर सकते हैं या फिर आप वैसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपके पास 150 मीटर का स्क्वायर था आपके पास अगर, तो उसमें से एरर जो है वो 0.05 का था, तो उतना कम करके आप एरिया कैलकुलेट कर लीजिए और एक्चुअल कैलकुलेट कर लीजिए, उन दोनों में डिफरेंस देख लीजिए, वैसे भी कर सकते हैं। या फिर आप ऐसे कर सकते हैं कि अगर आपके पास ए स्क्वायर है तो ए, अगर आप एरिया कैलकुलेट करेंगे तो capital A is equal to small A square, तो डेल ए की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, two A into del A हो जाएगी। ऐसे आप इसमें भी पुट कर सकते हैं। तो एरिया के अंदर जो आपका डिफरेंस है वो अगर आपको पता करना है तो ट्वाइस ऑफ एक साइड कितनी है, 15 मीटर है, और उसके अंदर एरर कितने का है, 0.05 का है। तो आंसर बता दीजिए जल्दी से, 15 नहीं 150 है, सॉरी 15 मीटर आ जाएगा। तो या तो ऐसे कर लीजिए या फिर 150 इंटू 150 जो एरिया आ जाए, फिर उसके बाद 150 माइनस 0.05 इंटू 150 माइनस 0.05 उससे कर लीजिए, लगभग सेम आंसर आते हैं। Next, what is the slope correction for a length of 30 metre along a gradient of 1 in 20? Same तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो इन क्वेश्चन से हम फटाफट आगे चलते हैं। Direct formula H square upon two L, ये आपको यूज करना है। Consider the following statement, general principle working from whole to part. तो पहला स्टेटमेंट जो है वो आपका गलत हो जाएगा। दो ऑब्जर्वेशंस जो है वो कम से कम हम कंसीडर करेंगे, दो पॉइंट्स ऑफ रेफरेंस हम लेते हैं। Which of the following figures are equal to 1 acre, ये ईएससी का क्वेश्चन है, तो इसके अंदर आपको बताना है कि 1 एकड़ इज इक्वल टू 43560 स्क्वायर फीट के बराबर होता है या 40 घंटास के बराबर होता है, 10 इंटू गंटर्स चेन के स्क्वायर के बराबर होता है, और 4850 स्क्वायर यार्ड नहीं होता है, वो होता है आपके पास 4840। थोड़ा सा बस यहां पर ये गलत हो जाता है, तो 1 2 एंड 3 आर करेक्ट। 20 मीटर चेन, बहुत क्वेश्चन हो गए इससे रिलेटेड कि शुरू के डिस्टेंस में ये 18 सेंटीमीटर टू लॉन्ग हुई और बाद में ये हुई, एक बड़ा क्वेश्चन हमने इससे रिलेटेड कर लिया। The scale of 1 inch is equal to 50 feet, इसके अंदर भी बस आपको कन्वर्जन पता होना चाहिए कि 1 इंच अपॉन 50 फीट की अगर मैं बात कर रहा हूं तो 50 इंटू 12 हो जाएगा आपके पास ये, ठीक है। तो आपके पास इंच अपॉन इंच की फॉर्म में आ गया ये, तो 1 बाई ट्वेल्व फाइव आर सिक्सटी एंड 600, तो 1 अपॉन 600 हो गया। 1 अपॉन 600 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? अगर मैं यहाँ सेंटीमीटर यहाँ सेंटीमीटर लिख दूं तो 1 centimetre is equal to 6 metre को वो रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ऐसे कर सकते हैं। During chaining with a straight line the leader of the survey party has 3 arrow और फॉलोवर के पास अगर 5 एरो है तो 5 चेन लेंथ फॉलोवर के अकॉर्डिंग आपको देखना है। अगर क्वेश्चन में चेन की लेंथ भी आपको बता दे, जैसे आपको कह दिया गया कि चेन की लेंथ जो है वो है 30 मीटर, तो आपका आंसर जो है मीटर्स के अकॉर्डिंग कितना हो जाएगा, 30 मीटर और 5 चेन लेंथ है तो 150 आ जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनवार टेप जो है वो किससे में बनी हुई होती है? निकल एंड स्टील से। एबीसीडी में पहले एन आता है फिर एस आता है, तो निकल जो है वो कितना 36% और स्टील जो है वो कितना 64% इसके अंदर होता है। चेनेज क्या है? Distance measured along a line होता है। In chain survey execution the first step taken is, सबसे पहले रिकॉन्सेंस सर्वे आप करते हैं। In the survey the slope correction applied to the base line is always add होता जाएगा। जैसे जैसे स्लोप के अलोंग आप बढ़ रहे हैं तो जितनी चेन लेंथ आप मेजर कर रहे हैं वो स्लोप करेक्शन वहां वहां का उतना आप ऐड करते जाएंगे, क्यूमुलेटिव होगा। The distance between two brass rings in surveyor's chain is 20 centimetre. Survey line provided to verify the accuracy, इसे बोलते हैं हम चेक लाइन बोलते हैं। एक्यूरेसी के लिए जो सर्वे लाइन हम यूज करते हैं। The total number of links provided in Gunter's chain is, Gunter's chain के अंदर आपके पास कितने लिंक्स होते हैं? गंटर्स चेन की लेंथ क्या होती है? गंटर्स चेन की लेंथ कितनी होती है?
66 फीट होती है, 100 लिंक्स होते हैं। Next, the difference in length of an arc and its subtended chord. Next question, chain surveying is most suitable जब क्या हो, ग्राउंड जो है वो लगभग फेयर हो, the area is small in extent, plans are required on a large scale. Every 20 metre chain जो है वो एक्यूरेट होनी चाहिए 5 एम एम तक, या टॉलरेंस उसका 5 एम एम होगा, 30 मीटर के लिए 8 एम एम उसका टॉलरेंस होगा। Maximum allowable limit up to that a measurement may vary from the true, may vary V A R Y from the true value, उसे हम क्या बोलते हैं, परमिसिबल एरर कितना अलाउड है। Number of links in a 20 metre metric, एक मीटर के अंदर 5 लिंक होते हैं तो 20 वाली में 100 हो जाएँगे। पॉजिटिव एरर आ जाएगा कब, जब length of chain is shorter than the standard. अगर लेंथ ऑफ चेन शॉर्टर है, मान लीजिए कोई 20 मीटर की चेन थी, अब वो 19.9 की ही हो गई है, तो आप क्या बोलेंगे, अगर वो चेन खुद 19.9 की हो गई है तो एक्चुअल में एक 19.9 मीटर का जो डिस्टेंस होगा उसको आप नाप के उससे बता देंगे कि ये तो 20 मीटर का है। तो अगर 20 मीटर का है तो आपने उसको मेजर करके तो कितना बताया, 20 मीटर बताया, जबकि आपको ट्रू वैल्यू जो है वो 19.9 मीटर पता है। तो एरर जो है वो क्या हो जाएगा, measured value minus true value. तो मेजर कितनी की 20, ट्रू कितनी है उसकी 19.9, तो एरर कैसा आ गया, पॉजिटिव। तो ये भी सही है। स्लोप एंड सैग करेक्शन जो है, positive error is caused if slope and sag correction is not applied. Slope correction, sag correction ये दोनों कैसे होंगे, स्लोप करेक्शन के अंदर वैल्यू ज्यादा मेजर कर लेते हैं तो कम करनी पड़ेगी, सैग में भी ऐसा ही होता है। Measurements are made along the incorrectly aligned line, तो पॉजिटिव एरर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक काम करें आप दोस्त, जितने भी दोस्त इस सेशन के अंदर थोड़ा सा डिले करके देख रहे हैं ना, वो आप लाइव बटन पे क्लिक कर दीजिए, जो लाइव दिख रहा होगा ना आपको, क्योंकि कुछ दोस्तों के कमेंट जो है वो पिछले क्वेश्चंस के आ रहे हैं, it means वो थोड़ा सा पीछे देख रहे हैं सेशन को, तो आप लाइव पे क्लिक कर दीजिए जिससे कि आप लाइव पे आ जाएँ। A well condition triangle angle की वैल्यू 30 से लेके 120 डिग्री के बीच में होनी चाहिए। If a chain is found very short on testing it can be adjusted by, आप लिंक्स को स्ट्रेट कर सकते हो, एडिशनल लिंक जो है या फिर रिंग्स उसके अंदर इंसर्ट किए जा सकते हैं, जो सर्कुलर रिंग्स थी उनको फ्लैटन किया जा सकता है। The limiting length of an offset Does not depend upon accuracy of work के ऊपर डिपेंड करता है, method of setting out perpendicular, scale of plotting के ऊपर करता है, indefinite features to be surveyed इसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है। The construction of optical square किस प्रिंसिपल होता है? डबल रिफ्लेक्शन के ऊपर होता है, दो बार रिफ्लेक्शन होता है। ऑप्टिकल स्क्वायर के अंदर दो मिरर्स होते हैं, इन मिरर्स के बीच में जो एंगल होता है वो 45 डिग्री का होता है, और एक बार इंसिडेंट रे यहाँ से आई तो इस मिरर से रिफ्लेक्ट हुई वो, फिर उसके बाद इस मिरर पे गई, फिर उसके बाद इससे रिफ्लेक्ट हुई, तो दो बार रिफ्लेक्ट होती है, तो डबल रिफ्लेक्शन होता है उसमें। In a metric chain number of links per metre run 5 होते हैं। Cross staff is used for, किसके लिए यूज करते हैं? राइट एंगल सेट आउट करने के लिए करते हैं। रेंजिंग क्या होती है? आपको कोई भी दो पॉइंट्स के बीच में स्ट्रेट लाइन जो है वो एस्टेब्लिश करनी है, या फिर उस लाइन के अलोंग पॉइंट्स जो है उसके ऊपर एस्टेब्लिश करने हैं आपको। A line joining some fixed point on the main survey line is known as, आप मेन सर्वे लाइन के ऊपर कोई दो पॉइंट सेलेक्ट करके उनको ज्वाइन करेंगे तो वो कहलाएगी आपकी tie line, auxiliary line. Offsets are lateral measurements from the main chain line. Which of the following statement is correct with respect to these? तो वन अपॉन थाउजेंड या वन अपॉन फाइव थाउजेंड, इसमें से वन अपॉन थाउजेंड बड़ा है, वन अपॉन फाइव थाउजेंड छोटा है। The correction to be applied to each 30 metre chain for a line along a slope, तो minus L one minus cos theta हो जाएगा। Next question, a rectangular plot of 16 kilometre square in area is shown on a map by a similar rectangular area of 1 centimetre square. तो 1 सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसका मतलब आपका जो ड्राइंग होगी उसके ऊपर 1 सेंटीमीटर बाय 1 सेंटीमीटर का स्क्वायर होगा। एक्चुअल जो प्लॉट होगा उसका 16 किलोमीटर स्क्वायर अगर है तो 4 किलोमीटर बाय 4 किलोमीटर का एरिया रहा होगा। It means 1 centimetre is being represented by 4 kilometre. या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं 1 सेंटीमीटर अपॉन 4 किलोमीटर में एक मीटर में एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं और एक मीटर के अंदर 100 सेंटीमीटर होते हैं, तो 1 अपॉन 4 लाख। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अल्फा डेल्टा टी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, सिंपल सिंपल से कि अल्फा की वैल्यू दे रखी है, चेंज इन टेम्परेचर दे रखा है, लेंथ दे रखी है, वैल्यूज पुट करनी है, आंसर आते चले जाएँगे आपके पास। The magnitude of sag correction जो होता है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? जैसे मैंने आपको बोला कि अगर न्यूमेरिकल नहीं आता है सैग करेक्शन से रिलेटेड तो ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि ये जो करेक्शन है ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, स्मॉल डब्ल्यू के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। आपसे ऐसा क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट करेक्शन को मैच द फॉलोइंग के अंदर पूछ सकता है कि हाँ सैग करेक्शन कौन सा, पुल करेक्शन कौन सा, टेम्परेचर करेक्शन कौन सा, इस तरीके के बेसिक से क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछ सकता है। कंपास surveying के ऊपर चलते हैं फटाफट। कंपास surveying से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चंस जो आपसे पूछेगा, वो आपसे सिंपल डेफिनेशन, ट्रू मेरिडियन या मैग्नेटिक मेरिडियन जो है क्या है, एक ऐसी मेरिडियन जिसके अंदर अर्थ का ज्योग्राफिक नॉर्थ साउथ जो है वो रेफरेंस के लिए लेते हैं, तो वो कौन सी है, ट्रू मेरिडियन। अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ लेते हैं तो आपके पास मैग्नेटिक मेरिडियन। ग्रिड मेरिडियन की अगर हम बात करें तो किसी कंट्री के सेंट्रल रीजन से जो मेरिडियन जाता है उसको हम कंसीडर करते हैं। आर्बिट्रेरी से रिलेटेड लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा गया था, मतलब हम अपने रेफरेंस के अकॉर्डिंग कोई जो मेरिडियन मान लेते हैं, किसी फिक्स्ड बिल्डिंग या फिर चिमनी टावर किसी उनको अगर रेफरेंस में लेके, तो उसे कहते हैं आर्बिट्रेरी मेरिडियन। उनके रेफरेंस में जो एंगल मेजर किए जाते हैं वो उनकी बियरिंग्स कहलाती हैं रिस्पेक्टिवली। होल सर्किल बियरिंग क्या है या फिर क्वाड्रेंटल बियरिंग क्या है, आई डोंट थिंक सो इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम होगी। होल सर्किल बियरिंग के अंदर नॉर्थ के रिस्पेक्ट में एंगल को मेजर करना शुरू करेंगे, यहाँ से किसी भी लाइन की कितनी बियरिंग है, मान लीजिए कोई लाइन यहाँ पे थी तो ये whole circle bearing. Quadrantal bearing के अंदर नॉर्थ या साउथ जो नियरेस्ट होगा इनसे मेजर करेंगे, नॉर्थ या साउथ जो है जो भी नियरेस्ट होगा यहाँ से इनसे मेजर करेंगे कि कोई एक लाइन यहाँ प्रेजेंट थी तो नॉर्थ से चलो थीटा डिग्री टूवर्ड्स ईस्ट। अगर मान लीजिए कोई एक लाइन यहाँ प्रेजेंट थी तो आप ऐसे कह देंगे अगर ये एंगल अल्फा है तो आप कहेंगे साउथ से चलो अल्फा एंगल टूवर्ड्स ईस्ट, इस तरीके से रिप्रेजेंट कर देते हैं। अगर आपको फोर बीयरिंग बैक बीयरिंग दे रखी है तो back bearing is equal to fore bearing plus minus 180 degree. जो भी कैलकुलेट करना है वो 180 से ज्यादा है तो 180 माइनस कर दो, 180 से कम है तो आप 180 ऐड कर दो। अगर आपको होल सर्किल, अगर आपको फोर बीयरिंग जो दे रखी है वो आपको दे रखी है 35 डिग्री, तो बैक बीयरिंग आपको अगर बतानी है तो ये 180 से कम है तो 180 इसके अंदर ऐड कर दो, 180 प्लस 35 कर दो तो आपके पास आ जाएगा 215 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। अगर आपको क्वाड्रेंटल में कैलकुलेट करनी हो फोर बीयरिंग बैक बीयरिंग तो बस आपको नॉर्थ को साउथ को करना है, साउथ को नॉर्थ करना है, east west west east interchange कर देना है बस, फोर बीयरिंग से बैक बीयरिंग या बैक से फोर कैलकुलेट करने के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें एंगल्स की, तो एंगल्स के लिए आप back bearing of previous line minus fore bearing of next line से आप इंटीरियर एंगल्स जो हैं वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछते हैं कि व्हाट इज डिप, डिप क्या होता है? तो अर्थ जो है वो एक खुद एक पूरी पावरफुल मैग्नेट की तरह एक्ट करती है। तो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो हैं वो कहाँ से, वो साउथ से निकल के नॉर्थ की तरफ जाती हैं, साउथ से निकल के नॉर्थ की तरफ ऐसे जाती हैं। और साउथ से नॉर्थ की तरफ जब वो जाती हैं तो कैसे जाती हैं, यहाँ पर पोल्स के ऊपर तो वो होती हैं अर्थ के सरफेस के परपेंडिकुलर, और अगर इक्वेटर के पास में जाएं तो यहाँ पे हो जाती हैं पैरेलल। तो इसका मतलब अर्थ के सरफेस के ऊपर अगर हम पोल पे जाके खड़े हो जाएं, अगर हम यहाँ जाके खड़े हो जाएं और एक फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेटिक नीडल को ऐसे रखें, तो वो मैग्नेटिक नीडल हमेशा अपने को अर्थ की जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है उनके अलोंग अलाइन कर लेती है, यानी कि ऐसे अलाइन कर लेगी। अगर ऐसे अलाइन कर लिया तो अर्थ के सरफेस के साथ कितना एंगल बना रही है, वो 90 डिग्री का बना रही है। अब अगर आप इक्वेटर पे जाके खड़े हो जाएं और यहाँ पे एक नीडल को सस्पेंड किया तो वो ऐसे अलाइन कर लेगी अपने को इस लाइन के अलोंग, यानी कि अब वो अर्थ के सरफेस के साथ कितना एंगल बना रही है, तो जीरो। तो पोल्स के ऊपर डिप जो होता है वो होता है कितना, 90 डिग्री। इक्वेटर के ऊपर जो डिप होता है वो कितना होता है, जीरो डिग्री होता है। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछता है आपसे। Next important objective question, true bearing is equal to magnetic bearing plus minus declination. True bearing is equal to magnetic bearing plus minus declination. Plus declination जब वो ईस्टवर्ड्स है, वेस्टवर्ड्स है, तो माइनस आपको यहां पर कैलकुलेट करना है। सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस इससे रिलेटेड आपसे पूछते हैं। आइसोगोनिक लाइंस और एगोनिक लाइंस कौन सी होती हैं? सेम डेक्लिनेशन की। डेक्लिनेशन क्या होता है कि आपका मैग्नेटिक नॉर्थ जो है वो कितना अलाइंड है ट्रू से, वो वेस्ट की तरफ है या फिर वो ईस्ट की तरफ है, तो इसके अकॉर्डिंग हम उसका मैग्नेटिक डेक्लिनेशन बोलते हैं। तो मैग्नेटिक डेक्लिनेशन जो है वो आपको क्वेश्चन में गिवन रहेगा, मैग्नेटिक बियरिंग गिवन रहेगी, चाहे तो आप उसको ग्राफ बनाकर कर लीजिए, चाहे उसको फॉर्मूले से कर लीजिए, दोनों से आंसर आ जाएगा। ग्राफ से करेंगे तो गलतियां नहीं होंगी। आइसोगोनिक लाइंस वो लाइंस होती हैं सेम डेक्लिनेशन के पॉइंट्स वाली, और एगोनिक होती हैं जीरो डेक्लिनेशन वाली। तो agonic lines special types of isogonic lines होती हैं जिनके अंदर डेक्लिनेशन की वैल्यू जीरो होती है। तो ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं। Magnetic bearing of line is 48 degree 24 minutes. Calculate the true bearing if magnetic declination is 5 degree 38 east. तो बस सिंपल आपको करना है कि ये आपका ट्रू नॉर्थ है वो बना लीजिए। फिर उसके बाद 5 डिग्री 38 मिनट ईस्ट चलो, कितना चलो, 5 डिग्री 38 मिनट ईस्ट की तरफ चलो, तो यहां पे आपके पास क्या आ गया, ये मैग्नेटिक नॉर्थ है, ये मैग्नेटिक नॉर्थ आ गया। और मैग्नेटिक बियरिंग आपको दे रखी है 48 डिग्री 24 मिनट्स, यानी कि यहां से इस जगह से इससे आप फिर 48 डिग्रीज 24 मिनट्स चल लीजिए, तो आपके पास जो रिक्वायर्ड लाइन है वो मिल रही है आपको। अब सिंपली आपको क्या करना है, ट्रू बियरिंग अगर पता करनी है तो ट्रू नॉर्थ से यहां तक का एंगल कितना है वो मेजर कर लीजिए। मैग्नेटिक बियरिंग डेक्लिनेशन जब भी अगर क्वाड्रेंटल में दे रखा हो तो क्वाड्रेंटल के केस में क्या करना है, ग्राफ से ही करना है, फॉर्मूले से नहीं करना है, गलतियां हो जाएंगी वरना। तो यहां पर आप बनाएं कि ट्रू नॉर्थ, यहां पर बनाएं ट्रू साउथ। अब आपको क्वेश्चन में क्या दिया, the magnetic bearing of a line is south से चलना है 28 degree 30 minutes towards east. Calculate the true bearing if magnetic declination is 7 degree 30 minutes west. तो 7 डिग्री थर्टी मिनट्स वेस्ट की तरफ चलो तो यहाँ पे तो आपकी ये मैग्नेटिक मेरिडियन आ रही है, तो मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ तो यहाँ पर है। अब आपको मैग्नेटिक बियरिंग दी हुई है 28 डिग्री साउथ से चलना है 30 मिनट, साउथ से चलिए ईस्ट की तरफ 28 डिग्री 30 मिनट्स इस तरफ ईस्ट है। तो अब जो रिक्वायर्ड लाइन है वो आपको यहाँ पर मिल रही है। अब आप ये देखिए कि अगर आपको ट्रू बियरिंग बतानी है तो ये वैल्यू आपके पास होगी कितनी, 7 डिग्री 30 मिनट्स, तो दोनों ऐड होंगे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, तो गलतियां यहाँ पे होती है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करके चलें। नेक्स्ट टाइप आते हैं सन वाले जो क्वेश्चंस होते हैं। सन वाले क्वेश्चंस के अंदर आपसे क्या पूछता है, बस इतना याद रखना है कि दोपहर के वक्त सन जो होता है वो अपने ज्योग्राफिक नॉर्थ या ज्योग्राफिक साउथ के ऊपर होता है। तो आपको सिंपल बस सन यहाँ पर बना लेना है, ऐसे ट्रू नॉर्थ लिखेंगे और एंगल्स की वैल्यू 180 के पास में दे रखी है तो सन यहाँ पे होगा, 0 या 360 के पास है तो सन यहाँ पर होगा। तो पार्ट वन पे चलते हैं। पार्ट वन में 184 डिग्री आपको दे रखा है, तो हमें सन यहाँ पर बताना है कि सन जो है वो ट्रू साउथ पर है। So find the magnetic declination at a place if the magnetic bearing of the sun at noon is 184 degree. तो यानी कि सन की बियरिंग ली गई और वो 184 डिग्री अगर आपके पास आई तो आपने एंगल कैसे मेजर किया होगा कि वो यहाँ तक आते आते 184 हुआ। तो यहाँ से 90, यहाँ से 180, उल्टा चलेंगे हम। अभी हम एरो बनाना कैसा शुरू कर रहे हैं, उल्टा, कि यहाँ से उल्टा चलो 184 डिग्री। तो कहाँ से एंगल मेजर करना शुरू किया होगा कि यहाँ पहुँचते पहुँचते 184 हुआ होगा। तो यहाँ से चले, यहाँ से 90 हुआ होगा, यहाँ से 180 और यहाँ पे आके कुछ ऐसे जो 184 हो जाता है। इसका मतलब इस केस में जो मैग्नेटिक नॉर्थ था वो कितना इधर रहा होगा, वो रहा होगा 180 और 4 डिग्री। इसका मतलब वो डेक्लिनेशन जो है वो 4 डिग्री टूवर्ड्स वेस्ट था, तभी तो इस मेरिडियन से एंगल मेजर किया तो सन तक पहुँचते पहुँचते 184 डिग्री आपके पास मैग्नेटिक बियरिंग आया। तो 4 डिग्री टूवर्ड्स वेस्ट हमारा आंसर हो जाएगा किसके अंदर, पार्ट ए के अंदर। पार्ट बी की अगर हम बात करें तो पार्ट बी के केस में आपको सिंपली ऐसे देखना है, 350 के आसपास की वैल्यू है तो आपको सन जो है वो यहाँ पे बना लेना है ट्रू नॉर्थ के ऊपर। अब आपको ये देखना है कि एंगल मेजर कैसे किया गया कि यहाँ तक पहुँचते पहुँचते 350 डिग्री 20 मिनट हुआ, तो आपको उल्टा चलना है। तो उल्टा चलें, यहाँ पर 90, यहाँ पर 180, 270 और फिर यहाँ कहीं पर आकर मैग्नेटिक नॉर्थ रहा होगा जिससे कि वैल्यू 350 डिग्री 20 मिनट मेजर की होगी यहाँ से लेके ऐसे, तब जाके ट्रू नॉर्थ तक पहुँचते पहुँचते वो 350 डिग्री 20 मिनट हुआ। इसका मतलब डेक्लिनेशन यहाँ से यहाँ कितना हो गया, Nine degree forty minutes, nine degree इस केस में डेक्लिनेशन इज ईस्टवर्ड है तो पॉजिटिव, ईस्टवर्ड्स है तो positive, nine degree thirty minutes, forty minutes sorry, eastwards. तो बस ऐसे पहचानने अगर सन वाले क्वेश्चंस आते हैं तो आपके पास। फिर उसके बाद कंपास या इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे क्या पूछ सकते हैं। प्रिज्मेटिक कंपास के अंदर क्वेश्चन अगर आपसे पूछेगा तो जब कंपास पे देखते हैं तो आपको नॉर्थ की तरफ लिखा हुआ दिखता है 180 डिग्री। नॉर्थ को मेजर नहीं करते हैं 180 से, नॉर्थ पे हम जीरो ही मानते हैं, लेकिन हमारी रीडिंग की आसानी के लिए, ताकि हम डायरेक्टली यहां से देखें और यहीं पे रीडिंग मिल जाए हमें, इसकी आसानी के लिए नॉर्थ वाली तरफ 180 डिग्री लिखा हुआ दिखता है। वेस्ट की तरफ आपको 90 दिखता है, ईस्ट की तरफ आपको 270 दिखता है, साउथ की तरफ जीरो दिखता है। डेजिग्नेशन चेंज नहीं हुए हैं। एंगल्स की मेजरमेंट हमेशा नॉर्थ के रेफरेंस में ही करेंगे, जो यहां से ऐसे अभी तक कर रहे हैं हम, लेकिन उस इंस्ट्रूमेंट में ऐसा दिखता है ताकि हम रीडिंग इजीली ले पाए। सिमिलरली सर्वेयर कंपास जो हमारा होता है उसके अंदर ईस्ट की तरफ 90 डिग्री लिखा होता है, वेस्ट की तरफ आपके पास 90 डिग्री होता है। ये दोनों इंटरचेंज्ड होते हैं, ईस्ट की जगह वेस्ट होता है, वेस्ट की जगह ईस्ट होता है। ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए होता है ताकि रीडिंग्स आसानी से ली जा सके यहाँ पर, कि जैसे अगर आपके पास कोई एक पॉइंट था, उस पॉइंट की बीयरिंग 330 डिग्री थी, तो नॉर्थ से ही तो मेजर करेंगे उसको यहाँ से यहाँ 330, लेकिन अगर प्रिज्म से डायरेक्टली आप देखेंगे तो यहाँ पे जब आप रीडिंग लेंगे ना तो वो फिजिबल हो पाए, साउथ पे जीरो करके इस तरीके से आके और यहाँ पर 330 डिग्री डायरेक्टली इसके ऊपर लिखा होता है ताकि रीडिंग्स यहाँ से इधर देखा रीडिंग डायरेक्टली मिल जाए। सिमिलरली सर्वेयर कंपास के अंदर ये इंटरचेंज्ड अगर है तो डायरेक्टली रीडिंग हम ले पाए उसके लिए। चलो नेक्स्ट, फिर उसके बाद लोकल अट्रैक्शन पता करने के लिए आपको सिंपली ये देखना है, टेबल क्वेश्चन के अंदर गिवन रहेगी, उस टेबल के अंदर आपको देखना है फोर बियरिंग बैक बियरिंग का डिफरेंस अगर 180 डिग्री के बराबर आ रहा है तो कोई लोकल अट्रैक्शन नहीं है उन दोनों पॉइंट्स के ऊपर भी, और उन दोनों पॉइंट से जो भी रीडिंग्स ली गई उनके ऊपर भी। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो एरर है उन दोनों में से या किसी एक में या दोनों में ही। तो बस आपको सिंपली वो पॉइंट आइडेंटिफाई करना है जिन पॉइंट के ऊपर फोर बियरिंग बैक बियरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री है, तो उस पॉइंट पर ली गई सारी रीडिंग्स जो हैं वो सही होंगी, उसके अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन जो है कर सकते हैं। मेंस का क्वेश्चन इस तरीके से पूरा डिटेल में आएगा। ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन सिंपल सा एक टेबल दे रखा होगा, उस टेबल में आपको वो पॉइंट आइडेंटिफाई करने होंगे कि किन के अंदर जो है वो कोई एरर है नहीं या फिर कहाँ है, तो वो आपको पता करना है।
नेक्स्ट आगे चलते हैं, तो थियोडोलाइट से रिलेटेड बेसिक बेसिक से क्वेश्चन कि यूजेस थियोडोलाइट के क्या हैं, तो ऐसा क्वेश्चन तो ऑब्जेक्टिव में नहीं पूछेगा। ट्रांजिट थियोडोलाइट, हाँ ये पूछ सकता है आपसे। ट्रांजिट थियोडोलाइट वो है जिसके अंदर ये टेलीस्कोप जो है, ये टेलीस्कोप 180 डिग्री पे आप इसको ऐसे रोटेट कर सकते हैं। फिर उसके बाद वर्नियर और माइक्रोमीटर थियोडोलाइट जो है, वर्नियर थियोडोलाइट 20 मिनट्स तक रीड कर सकता है, माइक्रोमीटर जो है वो और फर्दर एंगल्स को रीड कर सकता है। देन टेम्परेरी एडजस्टमेंट में कौन कौन सा है, सेटिंग करना उसकी, levelling करना या फिर पैरेलैक्स को हटाना, ये टेम्परेरी एडजस्टमेंट्स हैं। Which out of the following is not a temporary adjustment, ऐसे करके क्वेश्चंस आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। फिर उसके बाद सेंटरिंग, जो आपका स्टेशन मार्क है उसी जगह के ऊपर एग्जैक्टली इंस्ट्रूमेंट को प्लेस करना। फिर उसके बाद फेस लेफ्ट कंडीशन कब होती है, जब आपका वर्टिकल सर्किल जो है दैट इज ऑन द, ये वर्टिकल सर्किल जो आपका है, ये वर्टिकल सर्किल अगर आपके लेफ्ट साइड में है तो आप इसे क्या बोल देते हैं, फेस लेफ्ट कंडीशन। अगर ये राइट साइड में होता है, यानी कि आप इसके पीछे खड़े होते, उस तरफ खड़े होते, तो ये फेस राइट कंडीशन हो जाती है आपके लिए। चेंजिंग फेस का मतलब क्या है कि उसे फेस लेफ्ट से फेस राइट कंडीशन में लेके आना इंस्ट्रूमेंट को आप, तो चेंजिंग कंडीशन आप बोल देते हैं। डबल साइटिंग, एक बार लेफ्ट वाली साइड से एक बार राइट वाली साइड से, या फिर दोनों तरफ से आप रीडिंग लेते हैं तो डबल साइटिंग आप इसे बोल देते हैं। हॉरिजॉन्टल एक्सिस या line of collimation, basic basic सी चीजें हैं, तो क्वेश्चंस कहाँ से पूछेंगे उनके ऊपर चलेंगे हम अभी। What is plunging the telescope, तो टेलीस्कोप को अगर आप वर्टिकल प्लेन में, टेलीस्कोप को अगर आपने ऐसे घुमाया, ये टेलीस्कोप था, इसको अगर ऐसे वर्टिकल प्लेन में घुमाया तो ये क्या है, प्लंजिंग द टेलीस्कोप है। अगर हम बोलते हैं कि स्विंगिंग द टेलीस्कोप, तो स्विंगिंग का मतलब इस तरीके से, ये आप क्या कर रहे हैं, स्विंगिंग द टेलीस्कोप कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल प्लेन में आप कर रहे हैं। तो परमानेंट एडजस्टमेंट में आते हैं plate level adjustment, line of sight का एडजस्टमेंट, हॉरिजॉन्टल एक्सिस या स्पायर टेस्ट जो है, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा गया। स्पायर टेस्ट मतलब क्या, आप ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस को एडजस्ट जब हम करते हैं। Vertical index frame and altitude bubble का एडजस्टमेंट, तो ये सारे परमानेंट एडजस्टमेंट हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फटाफट। levelling, levelling से रिलेटेड जो सिंपल से सिंपल क्वेश्चन आपसे पूछते हैं ना, what is benchmark, benchmark की डेफिनेशन पूछते हैं, बताने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन जो लास्ट ईयर पूछा है एसएससी में, ऐसे क्वेश्चंस तो बहुत पूछे जाते हैं कि एक रूम है, उस रूम का जो फ्लोर है उसका रिड्यूस लेवल है 100 मीटर, फिर आपने यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट रखा, स्टाफ रखा, तो इसके ऊपर रीडिंग आपको मिली 1.2 मीटर। फिर उसके बाद एक छत के ऊपर स्टाफ लगाया आपने और उससे रीडिंग आपने ऑब्जर्व की, तो वो रीडिंग आपके पास आई 1.5 मीटर। तो आप ये बताएं रिड्यूस लेवल ऑफ रूफ कितना होगा, तो सिंपल है, आपको 100 प्लस 1.2 इस लाइन पे पहुंच गए, फिर 1.5 ऐड कर दीजिए तो आपके पास रूफ का आरएल आ जाएगा। तो ऐसा क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। लास्ट ईयर जो ऑब्जेक्टिव में थोड़ा सा और कंफ्यूज करने के लिए आपसे पूछा, वो कैसा पूछा कि आपको एक जगह के ऊपर आप खड़े तो बैक साइड की वैल्यू दे दी, तो तीन चार रीडिंग्स दे सकता है आपसे वो। तो एक रीडिंग आपको दे दी लेट से कि 1.2 मीटर, फिर 1.4 मीटर, फिर 1.6 मीटर, 1.3 मीटर एंड सो, बस ऐसे वैल्यू दे दी। फिर आपको बोला बेंचमार्क का रिड्यूस लेवल है 100 मीटर और इंस्ट्रूमेंट को चेंज किया गया है सेकंड रीडिंग के बाद, तो आफ्टर सेकंड रीडिंग इंस्ट्रूमेंट को चेंज किया, तो बस सिंपल ड्राइंग बनानी शुरू कर देनी है। इंस्ट्रूमेंट रखा, सबसे पहले रीडिंग कौन सी, पीछे की साइड लेते हैं, तो इसका मतलब ये बैक साइड हो गई, बैक साइड की वैल्यू 1.2 मीटर। फिर आगे की डायरेक्शन में रीडिंग ली 1.4 मीटर। क्वेश्चन में बोला कि सेकंड रीडिंग के बाद इंस्ट्रूमेंट को चेंज कर दिया गया, तो इसका मतलब अब इंस्ट्रूमेंट यहाँ से नई जगह पर रख दिया। जब इंस्ट्रूमेंट नई जगह पर रख देंगे तो अब पहली रीडिंग क्या कहलाएगी, बैक साइड कहलाएगी, तो ये 1.6 मीटर आ गया। फिर उसके बाद आगे की डायरेक्शन में आपने रीडिंग ले ली तो 1.3 मीटर आ गया। अब क्वेश्चन अलग अलग बन सकते हैं, उनमें से ये पूछ लेगा which out of the following are back sight, इनमें से बैक साइड कौन कौन सी है या फोर साइड कौन सी है, या आपसे ये पूछ लेगा कि अगर बेंचमार्क आपके पास रिड्यूस लेवल उसका था 100 मीटर, तो ये जो लास्ट वाली रीडिंग जिस पॉइंट के ऊपर ली गई उसका रिड्यूस लेवल बता दीजिए। तो यहाँ का रिड्यूस लेवल बताने के लिए आपको क्या करना है, 100 मीटर, फिर 1.2 ऊपर जाएं, फिर उसके बाद आपको क्या करना है 1.4, इससे नीचे आए यहाँ पर तो इस जगह का रिड्यूस लेवल, फिर इसमें 1.6 ऐड करें, फिर उसके बाद यहाँ पर आए। कैसे कह रहा हूं मैं, क्या कह रहा हूं, 100 में से आप ऐड कर दीजिए 1.2, तो आपको इस लाइन का रिड्यूस लेवल मिल जाएगा 101.2। फिर इसमें आप 1.4 माइनस कर दीजिए तो इस पॉइंट का रिड्यूस लेवल आपके पास क्या आ जाएगा, 101.2 में से 1.4 आपको माइनस करना है, तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी 99.8, और 99.8 में फिर से 1.6 ऐड कर दीजिए आप, तो 99.8 में 100.8 और 101.4 हो जाएगा, और फिर आप इसमें से 1.3 जो है वो माइनस कर दीजिए तो आपके पास आ जाएगा 100.1। सही है क्या, बता दीजिए जल्दी से। ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं आपसे। ठीक है, आप कह रहे हैं तो मान लेते हैं ठीक ही होगा। ऐसा क्वेश्चन पूछा था तो मुश्किल नहीं होता levelling के अंदर कुछ भी, बस आपको जो जो जैसे जैसे बातें बोल रखी हैं उनको लिखिए। याद ये रहना चाहिए कि सबसे पहली रीडिंग होगी बैक साइड, जब इंस्ट्रूमेंट चेंज करने वाले ही होंगे तो सबसे लास्ट वाली रीडिंग होगी फोर साइड। चेंज पॉइंट को बोल दे आपको find the reduce level of change point, अगर ऐसा क्वेश्चन बोल दे find the reduce level of change point, तो चेंज पॉइंट वो पॉइंट होता है जिसपे बैक साइड फोर साइड दोनों लेते हैं, तो ये वाला चेंज पॉइंट था, चेंज पॉइंट का रिड्यूस लेवल 99.8, ये क्वेश्चन पूछता अगर तो।
इन्वर्टेड स्टाफ में कुछ नहीं करना दोस्त, इन्वर्टेड स्टाफ के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है तो ये इन्वर्टेड स्टाफ की रीडिंग है जो रूफ के ऊपर, छत के ऊपर ऐसे स्टाफ लगा के कर दिया। तो फॉर्मूले के थ्रू मैंने आपको कोई फॉर्मूला थोड़ी ना बताया यहाँ पर कि height of instrument is equal to back sight plus reduce level of benchmark. Formula तो मैंने कोई आपको बोला ही नहीं, डायरेक्ट बस ऐसे डायग्राम बना के फटाफट हो रहा है। फॉर्मूले में थोड़ी थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है, कब रीडिंग को पॉजिटिव लेना है कब नेगेटिव लेना है, इस केस में ऑपोजिट लेते होते हैं ना, तो ऐसे क्यों करना है। सिंपल जो क्वेश्चन दे रखा है फटाफट से डायग्राम सा बनाए और उसके अंदर मेंशन करें। नेक्स्ट, उसके बाद बेसिक बेसिक सी बातें, जीटीएस बेंचमार्क क्या होता है, टेम्परेरी बेंचमार्क क्या होता है, लेवल ट्यूब क्या है, फिक्स्ड पॉइंट जिसका रिड्यूस लेवल हमें पहले से पता होता है बेंचमार्क कहलाता है। मीन सी लेवल जो हमारा है वो है मुंबई के अंदर, बॉम्बे है। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड जो है, इनसे रिलेटेड आपको बात क्या याद रखनी है, ये क्वेश्चंस बस आपको सेट ऑफ रीडिंग्स दी होंगी तो क्या आप फोर साइड बैक साइड पहचान सकते हैं ना। जब जब आपको बोले ना इंस्ट्रूमेंट चेंज किया गया तो जो सबसे लास्ट रीडिंग होगी वो फोर साइड, इंस्ट्रूमेंट नई जगह पर रखा गया तो वो सबसे पहली रीडिंग होगी बैक साइड, बीच में जो भी बचे इंटरमीडिएट साइड। तो आपको बस आइडेंटिफाई करना आना चाहिए इनके बीच में। नेक्स्ट, ये मेंस के अंदर क्वेश्चंस आएंगे, अगर पूरा डिटेल्ड क्वेश्चंस आएगा। ऑब्जेक्टिव में क्या पूछेगा, राइज एंड फॉल मेथड जो है वो ज्यादा एक्यूरेट है क्योंकि उसके अंदर कंप्लीट चेक होता है रिड्यूस लेवल के ऊपर और इंटरमीडिएट साइड्स जो होती हैं उनके ऊपर भी होता है। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड जो है वो ज्यादा रैपिड होता है, जल्दी हो जाता है, कम मेहनत लगती है उसके अंदर, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं मिस्टेक्स जो हैं वो बीच में आ सकती हैं। तो rise and fall method accurate ज्यादा है, height of instrument method quick ज्यादा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इनसे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव में जो क्वेश्चन आएंगे, मैंने आपको क्वेश्चन बता दिया कि किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। कर्वेचर करेक्शन, रिफ्रैक्शन करेक्शन, इनके इंडिविजुअल फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। कर्वेचर करेक्शन की अगर हम बात करें तो that is 0.0785, 0.0785 D square, और ये वैल्यू होती है नेगेटिव। वैल्यूज जो डी की पुट की जाएंगी, डिस्टेंस जो पुट किया जाएगा वो किलोमीटर में पुट किया जाएगा, और जो करेक्शन आएगा वो किस में आएगा, मीटर के अंदर आएगा। ये वैल्यू आपको याद रखनी है। फिर अगर हम बात करें रिफ्रैक्शन करेक्शन की तो वो one by seven times of correction होता है कर्वेचर वाले के, तो 0.0112 डी स्क्वायर ये होगा पॉजिटिव। जो करेक्शन होता है रिफ्रैक्शन का वो पॉजिटिव होगा, और जो कर्वेचर का करेक्शन होता है वो नेगेटिव होगा। दोनों को कंबाइन कर देते हैं तो 0.0673 डी स्क्वायर माइनस साइन के साथ, यानी कि कंबाइंड करेक्शन आ जाता है, वो आपको कैलकुलेट करना है। फिर से डी की वैल्यू किलोमीटर में, करेक्शन की वैल्यू जो आएगी वो पुट की जाएगी मीटर में, याद रखिएगा।
नेक्स्ट टाइप के जो क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं इसमें, वो क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं विजिबल डिस्टेंस या फिर ये डिस्टेंस ऑफ विजिबल हॉरिजॉन, कि आप यहाँ से देखना शुरू करेंगे तो आपका विजन तो एकदम स्ट्रेट लाइन में जाएगा यहाँ पर, तो कोई एक लाइट हाउस है या कोई एक शिप है उसका टॉप आपको कब तक दिखेगा, तो इसके लिए आपको same formula H is equal to zero point zero six seven three D square आपको यूज करना है। डी की वैल्यू किलोमीटर में, एच की वैल्यू मीटर में। अगर डिस्टेंस पूछ ले आपसे तो पहले टाइप का जो क्वेश्चन है टाइप वन, वो तो ऐसा होगा कि आप यहाँ पर खड़े हैं और आपको इस तरफ का आपको ऑब्जर्व करना है, तो बस सिंपल आपको फॉर्मूला यूज करना है। अगर एच हाइट पूछे तो, तो zero point zero six seven three D square use कर लीजिए। अगर डी डिस्टेंस पूछे तो एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में थोड़ा टाइम बचाने के लिए कैलकुलेशंस का, तो आप ये फॉर्मूला याद रखिएगा three point eight double five root H, तो वो आपको पुट करना है, इसके अंदर आंसर आ जाएगा। अगर ऐसा कोई क्वेश्चन दे दे कि आपको इस तरफ भी एक कोई ऑब्जेक्ट है, कोई पर्सन है जो किसी टावर के ऊपर खड़ा है और दूसरी तरफ कोई लाइट हाउस है वो है यहाँ पे, तो ये दोनों एक दूसरे को कब जस्ट इनका टॉप टॉप देख पाएंगे, तब अलग अलग डी वन इधर का अलग कैलकुलेट करिएगा, डी टू इधर का अलग कैलकुलेट कर सकते हैं आप, और इस तरीके से क्वेश्चन जो हैं आपके बन जाएंगे। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन आपको दे रखा है कि observer standing on a deck of ship just sees the light house which is forty metre above, तो इस ऑब्जर्वर को जस्ट ये लाइट हाउस दिख ही रहा है, इसका मतलब ये यहाँ पर जस्ट टच करके जा रहा है अर्थ के सरफेस को, तो इधर का डी वन अलग कैलकुलेट करेंगे, इधर का डी, डी टू अलग कैलकुलेट करेंगे। फाइंड द करेक्शन, अलग अलग कर्वेचर करेक्शन, रिफ्रैक्शन करेक्शन, इनके ऊपर ज्यादा अभी हम नहीं जाएंगे, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, फार्मूला अगर याद है तो कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। रेसिप्रोकल levelling जो है वो curvature correction, refraction correction, collimation correction तीनों जो है वो एलिमिनेट कर देता है, ये आपको यहाँ पर इसमें याद रखना है। नेक्स्ट आपको इससे रिलेटेड अब तक जेई एग्जाम में क्वेश्चंस नहीं पूछे हैं, लेकिन अगर एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आपको याद रखना है। क्या याद रखना है? कर्वेचर करेक्शन के अंदर पहले आपने यहाँ खड़े होके रीडिंग ली, यहाँ खड़े होके पास में स्टाफ रखा, यहाँ की रीडिंग, फिर उसके बाद एक स्टाफ इधर रखा हुआ था, इस पे रीडिंग, तो ये वाली ट्रू होगी क्योंकि पास में इसमें कोई एरर नहीं आया, ये दूर है तो इसमें कुछ एरर आएगा। फिर इंस्ट्रूमेंट को इधर ले आए हम और फिर यहाँ पे स्टाफ रखा, यहाँ पे स्टाफ रखा, तो अब के बाद जब इंस्ट्रूमेंट बी पर था और रीडिंग बी पर जो ली गई वो सही होगी, लेकिन ए वाली में कुछ एरर आएगा। तो जितना एरर यहाँ खड़े होके इस स्टाफ रीडिंग पे आ रहा था उतना ही एरर बी पर खड़े होके ए वाली स्टाफ रीडिंग के अंदर आएगा, तो ये एरर सेम होंगे। इन्हीं के चेंजेस को कंसीडर करते हुए हम यहाँ पर इनका एलिवेशन पता करते हैं। तो लास्ट में आपको ये एक लाइन जरूर याद रख, रखनी है, चाहे तो आपसे स्टेटमेंट में पूछ ले वो, चाहे न्यूमेरिकल फॉर्म में पूछ ले कि true difference in elevation between the two points is equal to जो अपेरेंट डिफरेंसेस आए, कि यहां पर रीडिंग ली एच ए एच बी, यहां पर रीडिंग ली गई H A dash H B dash, तो इनकी जो अपेरेंट डिफरेंसेस है ना, तो H A minus H B और एक आपके पास H A dash minus H B dash, तो इनका एवरेज ले लो, तो H A minus H B H A dash minus H B dash. तो अपेरेंट डिफरेंसेस हैं, एरर के साथ वाले जो डिफरेंसेस हैं उन्हीं का एवरेज ले लो तो आपके पास ट्रू डिफरेंस जो है एलिवेशन का इनके बीच में मिल जाएगा आपको। ईएससी में क्वेश्चन लगभग पूछे गए हैं इससे रिलेटेड तीन चार बार, तो एग्जाम्स में आने वाले टाइम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो अपेरेंट डिफरेंस का एवरेज लेना है आपको दोनों का, जैसे क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव में आपसे ये बोलेगा। लास्ट ईयर एसएससी में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आए। जिन दोस्तों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है वो लाइक कर सकते हैं। ठीक है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। Next trigonometric levelling, simple trigonometry का आपको यूज करना है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं सिंपल आपको मिलेगा, एंगल की वैल्यूज दे रखी होगी, हाइट या फिर ये डिस्टेंसेस जो हैं ये दे रखे होंगे, कैलकुलेट कर सकते हैं आप। आगे बढ़ते हैं। सिंपल levelling से क्वेश्चंस कैसे होंगे मैंने आपको बता दिया। levelling से रिलेटेड आपको क्वेश्चन जो देखने को मिलेंगे, एक रूम है उसका जो फ्लोर है उसका रिड्यूस लेवल इतना, तो छत का रिड्यूस लेवल कितना, ये सब आपसे पूछता है। सेंसिटिविटी से related which out of the following are correct ऐसे पूछेगा कि सेंसिटिविटी इंक्रीज करती है अगर रेडियस जो है उसकी ट्यूब की वो बढ़ा दी जाए तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, अगर उसको स्मूथ कर दिया जाए तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, बबल की लेंथ बढ़ा दी जाए सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, विस्कोसिटी को अगर रिड्यूस कर देंगे तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, विस्कोसिटी को बढ़ा देंगे तो सेंसिटिविटी घट जाएगी। ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद मेजरमेंट्स इन ट्रेवर्सिंग की अगर हम बात करें तो ट्रेवर्सिंग से रिलेटेड आपको ये याद रखना है कि एंगुलर वैल्यूज को अगर आप मेजर करेंगे एक सेकेंड तक तो लीनियर वैल्यूज को वन एम एम तक आपको मेजर करना होगा। एंगुलर वैल्यूज अगर आप एक मिनट तक बता रहे हैं कि एंगल की वैल्यू 300 डिग्री एक मिनट है, तो डिस्टेंसेस जो आप बताएंगे वो बताएंगे कि 50 मीटर एक सेंटीमीटर ऐसे, तो सेंटीमीटर्स तक बताएंगे। अगर मिनट्स में आप मिनट्स तक एंगल को बता रहे हैं तो डिस्टेंसेस को सेंटीमीटर तक आप रिप्रेजेंट करेंगे। लूज नीडल मेथड कौन सा होता है, फास्ट नीडल मेथड कौन सा होता है, इन मेथड्स के ऊपर डायरेक्ट इनकी डेफिनेशन बेस्ड आएगा कि जैसे ऐसा कौन सा मेथड है जिसमें फर्स्ट वाले जो आपका पॉइंट है उसके ऊपर तो फर्स्ट स्टेशन के ऊपर तो मैग्नेटिक बियरिंग कंसीडर कर रहे हैं, बाकियों में इंक्लूडेड एंगल या इंटरनल एंगल्स जो है वो यूज कर रहे हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा fast needle method. Included angle method में फर्स्ट के ऊपर मैग्नेटिक बियरिंग और सभी के ऊपर इंक्लूडेड एंगल, तो ये आपका इंक्लूडेड एंगल मेथड हो जाएगा, and so on. Deflection angle method कौन सा है, वो मेथड जिसके अंदर प्रीवियस लाइन को एक्सटेंड करके नेक्स्ट लाइन के साथ जो एंगल बनता है वो डिफ्लेक्शन एंगल मेथड।
नेक्स्ट क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं लैटिट्यूड और डिपार्चर। तो सिंपल इतना याद रखना है, लैटिट्यूड जो है वो किसी भी लाइन का प्रोजेक्शन होगा नॉर्थ साउथ एक्सिस के ऊपर, यानी कि यहाँ से इसके ऊपर होगा, और डिपार्चर जो है वो इस एक्सिस के ऊपर होगा। एंगल का जो मेजरमेंट होगा वो कहाँ से होगा, नॉर्थ के रिस्पेक्ट में होता है, तो यहाँ के रिस्पेक्ट में, तो एंगल के साथ के वाले साइड के ऊपर जब इसका प्रोजेक्शन लेंगे तो ये हो जाएगा एल वन कॉस थीटा, और डिपार्चर कितना हो जाएगा एल वन साइन थीटा। इस तरीके से आपको इसको याद रखना है। नेक्स्ट, कोई एरर फ्री अगर आपके पास ट्रावर्स होगा तो एरर फ्री ट्रावर्स के अंदर sum of latitudes should be equal to zero, sum of departures should be equal to zero. Bowditch rule को कंपास रूल भी बोला जाता है। पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपसे पूछता है। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कि आपके पास ये कब यूज किया जाता है, जब एंगल्स और डिस्टेंसेस जो हैं वो सेम प्रिसीजन के साथ होते हैं। ये भी आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है। बाउडिच रूल एज्यूम करता है कि क्लोजिंग एरर रैंडम एरर है। और क्या होता है कि इसके अंदर linear measurements are directly proportional to the length of line, लेकिन एंगुलर मेजरमेंट्स के अंदर जो एरर होगा वो inversely proportional to the root of length of line होगा। करेक्शन टू लैटिट्यूड और डिपार्चर ऑफ एनी साइड अब तक जेई एग्जाम्स में नहीं पूछा है। जेई एग्जाम में डायरेक्टली बस ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है कि linear measurement directly proportional to root of length of line, angular measurement inversely proportional to the root of length of line. ये करेक्शन वाली वैल्यूज जो हैं ये ईएससी के अंदर पूछे हुए हैं। तो करेक्शन टू लैटिट्यूड या डिपार्चर की अगर हम बात करें तो length of that side upon perimeter of that side multiplied by total error. अगर डिपार्चर की बात कर रहे हैं तो उसमें, लैटिट्यूड की बात कर रहे हैं तो उसके अंदर, वो बस आपको यहाँ पर यूज करना है। ट्रांजिट मेथड की अगर हम बात करें तो इसके अंदर एंगुलर मेजरमेंट ज्यादा प्रिसाइज होती हैं than linear measurement. Total correction, sorry correction to latitude और डिपार्चर किसी साइड का अगर बताना है तो लैटिट्यूड या departure of that line upon arithmetic sum of latitudes और departure into total error in latitude या डिपार्चर कंसीडर करते हैं। तो ऐसे ही स्टेटमेंट्स आपको दे रखी होंगी, उनमें से आपको पहचानना है कौन कौन सी स्टेटमेंट्स जो हैं वो करेक्ट है इनमें से। Next, in any close traverse if the survey work is error free, अगर एरर फ्री होगा तो sum of latitudes is equal to zero, sum of departure is equals to zero, या फिर ये कह लीजिए sum of northing should be equal to sum of southings, तो आपके पास लैटिट्यूड जो है वो सम उसका जीरो हो जाएगा। The direction of the magnetic meridian is, is established at each traverse station. Magnetic bearing meridian आपको हर जगह पर देखनी है, तो ऐसे केस में आपके पास कौन सा मेथड आ जाता है, मैग्नेटिक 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 मैग्नेटिक, तो इसे कहेंगे loose needle method. What is the angle between two plane mirrors of an optical square, तो 45 डिग्री होता है आपके पास। होल सर्किल बियरिंग आपको दे रखी है तो आप एंगल मेजर कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस करवाने की जरूरत है क्या, जल्दी से बताइए, जिसमें बस सिंपल आपको ड्रॉ करना है।
नहीं है, ठीक है, कर सकते हैं ना आप। बस क्वेश्चंस का टाइप देख लीजिए कि कैसा टाइप होगा। बाउडिच रूल है, बाउडिच रूल के अंदर अगर हम बात करें तो बाउडिच रूल में ये लास्ट में लिखा हुआ है ना कि करेक्शन टू लैटिट्यूड और departure of that side, length of that side upon perimeter of that side multiplied by total error in latitude और डिपार्चर। तो उसी का यूज करना है आपको। टोटल एरर इन लैटिट्यूड और डिपार्चर सम ऑफ डिपार्चर से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं L one upon total length जो आपके पास है। Length of that side upon perimeter of that side into total error in latitude और डिपार्चर। तो इसे हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? सबमिशन ऑफ लैटिट्यूड या फिर सबमिशन ऑफ डिपार्चर। तो इस तरीके से क्वेश्चंस जो है आपको देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट टाइप के question, a line PQ is an old map had magnetic bearing of this. तो ऐसे क्वेश्चन जो है इनको सिंपल ड्रॉ करके किया करें तो बहुत इजीली हो जाते हैं। तो आपको इस क्वेश्चन को अगर देखना है तो क्वेश्चन में आपको क्या कहा कि a line PQ is an in an old map had magnetic bearing of north से 57 डिग्री टुवर्ड्स ईस्ट। तो हम पहले पुराना मैप बना लेते हैं। तो पुराने मैप की अगर हम बात करें तो नॉर्थ से चलना है आपको ईस्ट की तरफ, नॉर्थ से 57 डिग्री टुवर्ड्स ईस्ट। ठीक है जी, चल लिए हम। When the local magnetic declination was 2 degree towards east, तो ये पहले ट्रू नॉर्थ बना लेते हैं हम इसको। ये ट्रू नॉर्थ था, ये ट्रू साउथ था, और तब जो मैग्नेटिक डेक्लिनेशन था वो 2 डिग्री टुवर्ड्स ईस्ट था। तो ये हमारे पास मैग्नेटिक नॉर्थ है, लेकिन पुराने जमाने की बात है तो ओल्ड लिख लेते हैं, और उस वक्त ये 2 डिग्री था। तो 57 डिग्री यहां से मेजर करना है अब हमें। तो ये आपकी एक्चुअल वो लाइन आ गई यहां पर। If the magnetic declination is now 4 degree towards west, यानी कि अब जो मैग्नेटिक नॉर्थ है वो आ चुका है यहां पर, मैग्नेटिक नॉर्थ नए वाला जो है वो आ चुका है 4 degree towards west. What will be the magnetic bearing of line PQ now? तो अब इस लाइन PQ की मैग्नेटिक बियरिंग कितनी होगी? 4 प्लस 2 प्लस 57, जोड़ दो सबको। तो ऐसे अगर हम ड्रॉ करके करेंगे ना तो बहुत इजी रहेगा, रादर देन ऐसे केसेस में फॉर्मूले में जाएंगे तो थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा।
नेक्स्ट, नॉर्थ से 60 degree to, uh, 63 degree towards east. Next, इस टाइप के क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन में अगर आपको ये दे रखा है the station A is free from local attraction, the correct bearing of the line CB is. अब इसमें ज्यादा फॉर्मूले याद रखने की जरूरत नहीं है, बेसिक्स याद रखने की जरूरत है। अगर स्टेशन ए जो है वो फ्री फ्रॉम लोकल अट्रैक्शन है तो ए से लेके बी की तरफ जो ली गई रीडिंग होगी वो सही होगी, ए से बी की तरफ जो रीडिंग ली गई होगी वो सही होगी, तो ये करेक्ट रीडिंग है। अगर फोर बीयरिंग करेक्ट वाली हमें पता है कि वो 20 है, तो करेक्ट वाली बैक बीयरिंग कितनी होगी, वो 200 होगी। तो अगर मैं करेक्ट बैक बीयरिंग की बात करूं तो वो 200 आ गई आपके पास। क्यों? क्योंकि 20 प्लस 180 कर लीजिए तो बैक बीयरिंग आ गया आपके पास। अब आपको पता है कि ट्रू वैल्यू इतनी है, मेजर्ड वैल्यू इतनी है, ए से लेके बी तक आपने रीडिंग ली होगी तो आपको ये देखने को मिला कि ए से जब बी के ऊपर चले आप तो यहां वाली रीडिंग जो फोर बीयरिंग थी वो 20 डिग्री बिल्कुल सही थी, तो यहां से बैक बीयरिंग जो है वो 200 डिग्री आनी चाहिए। फिर हमें ये दिखा कि बी से जब यहां पर रीडिंग ली गई तो जो मेजर्ड वैल्यू थी वो तो थी हमारे पास 201 डिग्री और जो ट्रू वैल्यू थी वो थी 200 डिग्री होनी चाहिए थी ये वैल्यू। इसका मतलब बी के ऊपर एरर है, तो बी के ऊपर एरर कितना है, error is equal to measured value minus true value. Measured value 201 है, ट्रू वैल्यू कितनी है 200 है, तो एरर कितने का आ गया, एक का आ गया। तो करेक्शन कितने का करेंगे, करेक्शन हम करेंगे इसके ऊपर करेक्शन एट बी जो हम करेंगे वो करेंगे माइनस वन का। वैसे भी तो देख सकते हैं कि मेजर करके 201 बताया, ट्रू होनी चाहिए थी 200, तो करेक्शन कितने का होगा, माइनस वन करना पड़ेगा। तो ये तो मैं समझाने के लिए बता रहा हूं, डायग्राम बना रहा हूं, आप अपनी समझ से ही देख सकते हैं कि 201 है, होना 200 चाहिए था, तो करेक्ट करने के लिए माइनस वन करना पड़ेगा। इसका मतलब बी से ली गई सारी रीडिंग पे माइनस वन कर दो, तो बी से ली गई रीडिंग 101 थी, इसमें से एक माइनस कर दो, तो यहां पर अगर करेक्ट फोर बियरिंग की मैं बात करूं तो वो 100 होनी चाहिए माइनस वन करने के बाद। अब अगर करेक्ट फोर बियरिंग बी से सी की आपको पता है तो इसकी बैक बियरिंग भी तो बता सकते हैं आप। इसकी बैक बियरिंग कितनी आ जाएगी, 180 से कम है तो 180 ऐड कर दो इसके अंदर, इसमें ऐड कर देंगे तो 280 आ गया। क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है, the correct bearing of C B is, यानी कि correct bearing of C B का मतलब हो गया कि back bearing of B C, तो वो आपका 280 डिग्री आंसर आ जाएगा। ऐसे करना है बस, सिंपल। और ये ईएससी का क्वेश्चन है, एसएससी में तो और सिंप्लीफाइड आएगा या आपके स्टेट के एग्जाम्स में। Next, what is the angle ABC, fore bearing of line AB is 40 degree and back bearing कर सकते हैं आप, सिंपल क्वेश्चन है। Magnetic bearing of line AB is this much, declination इतना है, then what is the true bearing. Simple, जो भी आपको क्वाड्रेंटल बियरिंग वाले दिखें इनके अंदर कृपा करके डायग्राम बना लें, वरना गलती हो जाएगी।
200 कैसे आया दोस्त? 200 ऐसे आया ना, फोर बीयरिंग से बैक बीयरिंग अगर कैलकुलेट करना है तो प्लस माइनस 180 डिग्री। फोर बीयरिंग अगर आपको 20 डिग्री दिया है तो 180 से कम है, तो 180 ऐड कर दो बैक बीयरिंग पता करने के लिए। तो back bearing will be equal to fore bearing plus 180 degree. तो आपके पास फोर बीयरिंग 20 है, ये 180 है, तो कितना आ गया? 200 आ गया। इसको डब्ल्यूसीबी में चेंज करके हाँ फिर कर लो, फिर कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए next, if the angle ABC, what is angle ABC, fore bearing of line, back bearing, आगे बढ़ते हैं फटाफट। मैग्नेटिक बीयरिंग ऑफ लाइन, इसको ड्रॉ करके कर लीजिएगा, ज्यादा कन्वीनियंटली हो जाएगा। In a closed traverse the sum of south latitudes exceeds the sum of north latitudes and sum of east departure exceeds the sum of west departures. तो ऐसे केस में जो एरर आएगा वो कौन से क्वाड्रेंट में आ जाएगा? अगर साउथ वाला एक्सीड कर रहा है तो साउथ की तरफ, ईस्ट वाला अगर एक्सीड कर रहा है तो ईस्ट की तरफ, तो साउथ ईस्ट क्वाड्रेंट में चला जाएगा। कंटूर्स क्या होते हैं? ऐसे पॉइंट सेम एलिवेशन के जो पॉइंट्स होते हैं उनको ज्वाइन करते हैं, वो क्या होते हैं? कंटूर्स होते हैं। तो कंटूर से रिलेटेड बेसिक डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछते हैं, या फिर हिल कौन सा कंटूर रिप्रेजेंट कर रहा है, डिप्रेशन कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर वैल्यूज जो हैं, दो कंटूर्स कभी आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर सकते, कब इंटरसेक्ट कर सकते हैं? ओवरहैंगिंग क्लिफ या फिर किसके केस में, ओवरहैंगिंग क्लिफ या फिर केव के केस में इंटरसेक्ट कर सकते हैं। कंटूर्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कब कर सकते हैं? अगर कोई वर्टिकल क्लिफ हो एकदम ऐसे, इसकी अगर बात कर रहे हैं तो अगर इसको प्लॉट करना चाहेंगे एक ड्राइंग के ऊपर तो आप कैसे प्लॉट करेंगे? ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो मान लीजिए ये 100 मीटर की हाइट पर है, ये सारे पॉइंट्स जो हैं ये कितनी हाइट पर हैं? 90 मीटर की हाइट पर हैं, ये सारे पॉइंट्स जो हैं ये 80 मीटर की हाइट के ऊपर हैं। तो जब इसको प्लॉट करने की कोशिश करेंगे तो सारे ऐसे ही सर्किल बनेंगे इसी के ऊपर ही।
तो उस केस में पॉसिबल है। फिर अगर वैल्यूज इंक्रीज होती जा रही हैं, जैसे ये है, अगर बाहर वाला 200 है, फिर ये 250, 300, 400 ऐसे, तो इसका मतलब एक हिल को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर वैल्यूज डिक्रीज होती जा रही है अंदर की तरफ कि ये 100 मीटर है, ये 50 मीटर है, ये 30 मीटर है, ये 20 मीटर है, तो ये एक वैली को या फिर एक डिप्रेशन को, लेक को, इनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन जो है आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछे जा सकते हैं। Series of closely spaced contour lines represent करते हैं कि अगर पास पास में है series of closely spaced contour lines तो स्टीप स्लोप को रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे कुछ ऐसे कि अगर आपने एक तो ऐसी जगह है, एक मान लीजिए ऐसी जगह है, तो अब कंटूर इंटरवल या फिर आप डिस्टेंसेस मान लीजिए आप कितने कितने डिस्टेंस बाद कंसीडर कर रहे हैं, मान लीजिए 10-10 मीटर बाद कंसीडर कर रहे हैं, तो इसके लिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अगर ये 100 मीटर था तो यहाँ आते कितना हो जाएगा 90 मीटर, 100 की जगह 1000 ले लीजिए, ये 900 हो गया मान लीजिए, ये 1000, और ये वाला पॉइंट यहाँ पर आप ये मान लीजिए 950, ये वाला पॉइंट यहाँ पे मान लीजिए 900 एंड सो ऑन। तो इसके लिए अगर हर 10 मीटर पे रिप्रेजेंट करना होगा ना तो ये बहुत पास पास में लाइन आएंगी, बहुत पास पास में, तभी आप रिप्रेजेंट कर पाएंगे ना कि 1000 फिर 990 फिर उसके बाद 980, 970 एंड सो ऑन, जब इनको आप ऐसे इस तरीके से रिप्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 10-10 मीटर वाले जो पॉइंट्स हैं वो आपको काफ़ी दूर दूर पे मिलेंगे कि ये अगर 100 मीटर पे है तो ये 90 मीटर यहाँ पे आएगा, 80 मीटर वाले पॉइंट्स यहाँ आएंगे। तो इनके बीच में अगर इनको प्लॉट करेंगे तो ये दूर दूर दिखेंगे थोड़े आपको यहाँ पर। तो series of closely spaced contours represent कर रहे हैं कि स्टीप स्लोप है, पास पास में तभी वो आएगा। Narrowly spaced contour lines on a map shows, narrowly कह लिए कह लीजिए चाहे क्लोजली स्पेस्ड कह लीजिए, स्टीप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। The contour lines can cross each other in case of an overhanging cliff. Closely spaced contours with higher values inside, ज्यादा वैल्यूज अगर अंदर अंदर की तरफ है तो हिल को रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे हिल के ऊपर ये वाले पॉइंट हैं 1000 मीटर पर, ये वाले पॉइंट्स हैं 900 मीटर के ऊपर, ये वाले पॉइंट्स हैं 800 मीटर के ऊपर। जब इनको प्लॉट करेंगे तो ये 800 वाला, फिर ये 900 वाला, फिर ये 1000 वाला, तो ऐसे वैल्यूज इंक्रीज करती जाएंगे। तो इन पॉइंट्स को प्लॉट करके लेके आए यहाँ पर, फिर इन पॉइंट्स को लेके आए इनके ऊपर, एंड then ये वाले जो पॉइंट्स हैं इनको यहाँ पर, एंड सो ऑन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Which of the following would represent the surface of water level of a still lake? एक स्टिल लेक जो होती है वो किसको रिप्रेजेंट करती है? लेवल सरफेस को रिप्रेजेंट करती है।
वन वन सेवन का ये लेवल सरफेस ठीक है, कंटूर सरफेस नहीं बोल सकते क्या? सारे जो पॉइंट्स होंगे सेम एलिवेशन के ही तो होंगे, कंटूर सरफेस नहीं कह सकते क्या उसको? वो भी बोल सकते हैं ना, सारे पॉइंट सेम हाइट के ही तो होंगे अगर लेक के अंदर प्रेजेंट है तो, वो भी हो सकता है। लेवल सरफेस भी है, नहीं कह सकते तो कारण बता दीजिए। बाउंड्रीज will be, तो वो बाउंड्रीज जो इंटरसेक्ट करेंगी वो तो कंटूर लाइन हो जाएगी। Boundary of lake is a contour line. Contour surface की वैसे एज सच जो है, वैसे जो हम कंटूर लाइंस बोलते हैं, लाइंस के फॉर्म में ही कंटूर को वैसे पढ़ते हैं। हाँ, ज़्यादा बेहतर जो है वो लेवल सरफेस है, सरफेस वाला भी हो सकता है, कंटूर सरफेस जो है वो भी। कंटूर्स जो जनरली जो हम पढ़ते हैं वो लाइंस के फॉर्म में ही पढ़ते हैं, कंटूर लाइंस ही पढ़ते हैं कि वो सारे पॉइंट्स आइडेंटिफाई करते जाओ जो सेम एलिवेशन के हैं। नेक्स्ट बात आती है plane table survey. Plane table survey से लास्ट ईयर बहुत खतरनाक क्वेश्चन पूछा गया था एसएससी के अंदर कि alidade is related to which of the following. तो एलिडेड किसका पार्ट है, तो वो आपका आंसर हो जाएगा प्लेन टेबल surveying के। तो एलिडेड क्या होता है, एक तरीके का एक रूलर या स्केल ही होता है जिसके एक तरफ आई वेन बनी होती है, एक तरफ ऑब्जेक्ट वेन बनी होती है। इससे हम साइड करते हैं, इसके थ्रू देखते हैं। तो प्लेन टेबल बहुत सिंपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अब तक इससे रिलेटेड जेई एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अर्थ के सरफेस के पैरेलल जो सरफेस होता है उसको लेवल सरफेस बोलते हैं, बिल्कुल। चलो फिर नेक्स्ट टेबल जो आप लेते हैं वो कितना होता है, लगभग 60 बाय 75 सेंटीमीटर का होता है या फिर 45 बाय 66 सेंटीमीटर का। तो ये आप यूज कर सकते हैं अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में अब तक तो नहीं पूछा गया है, लेकिन अगर पूछे तो। फिर उसके बाद प्लम्बिंग फॉग का क्या काम होता है, जो आपके पास जिस जगह पर स्टेशन है आपका, या फिर ये कह लीजिए जिस पॉइंट के ऊपर आप खड़े हैं उसको अगर आपको ड्राइंग के अंदर प्लॉट करना है तो प्लम्बिंग फॉग का आप यूज कर सकते हैं। स्पिरिट लेवल levelling के काम आती है टेबल के।
कंपास जो है वो किसके काम आता है? कंपास, और वो भी कौन सा वाला कंपास यूज किया जाता है अगर ऑब्जेक्टिव में पूछे तो ट्रफ कंपास यूज करते हैं। प्लेन टेबल surveying के अंदर ट्रफ कंपास यूज करते हैं ओरिएंटेशन के लिए। ओरिएंटेशन का मतलब क्या हुआ कि आप अपने टेबल को हमेशा इस तरीके से अलाइन करके रखेंगे कि एक फिक्स्ड डायरेक्शन में हो। जैसे ये पूरे फील्ड में जा रहे हैं तो उस पूरे फील्ड के अंदर अगर आपने टेबल को ऐसे रख लिया है ना यहाँ पर, तो टेबल इसी डायरेक्शन में अलाइन रहेगा हमेशा। यहाँ जाके भी ऐसे रहेगा, यहाँ जाके भी ऐसे रहेगा, यहाँ जाके भी ऐसे रहेगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ जाके टेबल को ऐसे कर दिया, कैसे भी डिसओरिएंट कर दिया। इसके अंदर एक प्रिंसिपल यूज करते हैं प्लेन टेबल surveying का, जो प्रिंसिपल कहता है कि फील्ड के ऊपर जो लाइंस है ना, जैसे फील्ड के ऊपर ट्रावर्स आपका कुछ ऐसा बनने वाला है, तो आपका टेबल जो होगा उस टेबल के ऊपर भी ट्रावर्स सेम ही रहना चाहिए। जो लाइन ए बी फील्ड के ऊपर है वो आपका टेबल जो होगा उसके ऊपर भी लाइन वैसे ही उसके पैरेलल रहनी चाहिए। तो जो फील्ड की लाइंस हैं टेबल पर प्लॉटेड लाइंस के पैरेलल रहनी चाहिए हमेशा। ये हम principle of plane table surveying जो है यूज करते हैं, जो आपको यहाँ पर दिखा भी रखा है कि अगर एक्चुअल फील्ड का ट्रावर्स जो है वो कुछ ऐसा है ए बी सी डी, तो इसके अंदर जो लाइन है this line should be parallel to this line, this line B, B D should be parallel to capital B D जो हमारे पास फील्ड पर है। यही प्लेन टेबल surveying का प्रिंसिपल है। टेबल को फिक्स करेंगे, लेवल करेंगे, सेंटरिंग करेंगे, फिर उसके बाद ओरिएंट करेंगे। ओरिएंट करने का मतलब हमेशा जैसे आपने टेबल के ऊपर मार्क करके रख दिया कि ये टेबल की ड्राइंग जो थी उसमें आपने मार्क कर दिया कि नॉर्थ इस तरफ है, मान लीजिए आप जिस जगह पर खड़े हैं उसके अकॉर्डिंग नॉर्थ इस तरफ आ रहा है, तो अब हमेशा टेबल को जिस भी नई जगह पर ले जाकर रखेंगे तो आप नॉर्थ की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग जो आपने टेबल जो शीट के ऊपर लाइन बना रखी है नॉर्थ वाली, उसके अलोंग अलाइन कर देंगे उसको प्रॉपरली नॉर्थ पे, तभी आपकी ओवरऑल जो ड्राइंग है वो सही बन पाएगी। levelling सेंटरिंग जनरली ये साइमल्टेनियसली चलते हैं, एडजस्टमेंट्स जो होते हैं। ओरिएंटेशन की अगर हम बात करें तो नॉर्थ के अलोंग अलाइन करेंगे उसे, फिर पॉइंट्स को साइड करेंगे। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ओरिएंटेशन जो है वो किस किस थ्रू कर सकते हैं आप? बैक साइटिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, ट्रफ कंपास के थ्रू भी आप कर सकते हैं। Method of radiation, intersection, traversing, resection, ये किसके मेथड है? ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे तो प्लेन टेबल surveying के ये मेथड है, आपसे ऑब्जेक्टिव में ये पूछेगा। तो रेडिएशन मेथड के अंदर एक जगह पे खड़े हो जाएं, सारे पॉइंट साइड कर लीजिए, चेन से या फिर टेप से डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं, ईडीएम से भी मेजर कर सकते हैं, फिर उसके बाद इनके ऊपर आर्क्स लगा दीजिए और इनको आप ड्रॉ कर सकते हैं। मेथड ऑफ इंटरसेक्शन तब हेल्पफुल है जब आपके पास कोई बीच में ऑब्स्टेकल आ जाए, कोई दो ऐसे पॉइंट्स हैं जो एक्सेसिबल नहीं है, तो उनके लिए हम ये यूज कर सकते हैं। इसे आप मेथड ऑफ इंटरसेक्शन बोलते हैं। नेक्स्ट आता है आपके पास मेथड ऑफ ट्रावर्सिंग। तो ऑब्जेक्टिव में एज सच इनसे रिलेटेड कुछ ऐसा नहीं है जो आपसे पूछेगा। अगर मेंस में पूछता है तो कैसे ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये स्टेप्स लिखने हैं जो कि आप सिंपल अपनी समझ से इजीली वैसे भी लिख देंगे। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं मेथड ऑफ रिसेक्शन। तो मेथड ऑफ रिसेक्शन के अंदर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में क्या पूछता है? ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछता है वो कौन सा मेथड है जिसके अंदर जहां पर टेबल आपका रखा हुआ है, जो लोकेशन आप ऑक्यूपाई कर रहे हैं उसके पॉइंट को प्लॉट करना है। शीट पे आप, आपके पास ऑलरेडी दो पॉइंट्स प्लॉटेड है जो ग्राउंड पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। ग्राउंड पे कैपिटल ए और बी एग्जिस्ट कर रहे हैं, ड्राइंग के ऊपर वो ऑलरेडी प्लॉटेड है स्मॉल ए और स्मॉल बी। अब आप जिस जगह पर खड़े हैं उस जगह को प्लॉट करना है, तो वो कौन सा मेथड है? वो मेथड है रिसेक्शन। ऑब्जेक्टिव में ये आपसे क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो resection by three point problem या ट्रायंगल ऑफ एरर। तो अगर ये रिसेक्टर्स ड्रॉ करने पर ये एक पॉइंट पर ना मिले, अगर कोई दो तीन गिवन पॉइंट है आपके पास एक्स वाई जेड फील्ड के अंदर जो आपके ड्राइंग के अंदर आप जो है प्लॉटेड है ऑलरेडी, तो आप इस स्मॉल एक्स से कैपिटल एक्स की तरफ देखते हुए लाइन खींचेंगे, स्मॉल वाई से कैपिटल वाई की तरफ, स्मॉल जेड से कैपिटल जेड की तरफ। ये तीनों अगर एक पॉइंट पर ना मिले, एक ट्रायंगल फॉर्म हो जाए तो उसे कहते हैं ट्रायंगल ऑफ एरर हम बोलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें टेक्योमेट्री, टेक्योमेट्री के अंदर हम टेक्योमीटर का यूज करते हैं जिसका मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट 100 होता है, एडिटिव कांस्टेंट जिसका जीरो होता है। आपसे ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन पूछता है। इसके अंदर आपके पास दो जो स्टेडिया हेयर होते हैं उनके बीच का डिस्टेंस जो है वो क्या कहलाता है, ऑब्जेक्टिव में अगर पूछे तो वो कहलाता है stadia interval. The principle of stadia method is that the ratio of perpendicular to the base is constant in similar isosceles triangle. अगर आपसे स्टेडिया मेथड जो है उससे रिलेटेड प्रिंसिपल उसका पूछे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में न्यूमेरिकल आएगा छोटा सा, जिसमें आपसे डिस्टेंस पूछा जाएगा, आपसे डिस्टेंस पूछा जाएगा कि आपका ऑब्जेक्ट जो है या इंस्ट्रूमेंट है इनके बीच का डिस्टेंस आपके पास कितना है, या vertical axis of the instrument से जो स्टाफ रखा हुआ है उसका डिस्टेंस जो है वो कितना है। तो that will be K into S plus C. तो के आपके पास मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, एस जो है वो स्टाफ इंटरसेप्ट, स्टाफ के ऊपर रीडिंग कितनी देखने को मिली। ऑब्जेक्टिव में जो प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन आए हैं वो कैसे क्वेश्चन आए हैं, यहाँ की रीडिंग दे देगा, यहाँ की रीडिंग दे देगा, यहाँ की रीडिंग दे देगा। तो आपको इन दोनों रीडिंग्स के बीच का यानी कि ये एस की वैल्यू कैलकुलेट करनी होगी। यहाँ पर जैसे ये 1.2, ये 1.3, 1.4 दे दिया तो आपको 1.2 और 1.4 के बीच का यानी कि एस की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। के की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी होगी तो अच्छी बात है, नहीं दे रखी हो तो अगर टेक्योमीटर की बात करें तो इसका मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट 100, एडिटिव कांस्टेंट 0 होता है। तो D equals to K S plus C आपको सिंपल फॉर्मूला पुट कर देना है। जैसे इस क्वेश्चन के अंदर देखिए आपको दो रीडिंग्स जो दे रखी हैं 1.4 और 2.9 मीटर दे रखी हैं, तो 1.4 और 2.9 इनके बीच का स्टाफ इंटरसेप्ट आ जाएगा, D equals to K S plus C फॉर्मूले में पुट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट फटाफट आगे चलते हैं। Calculate the distance between the instrument and the staff. Staff readings अब आपको यहाँ पर तीनों दे रखी हैं और मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, एडिटिव कांस्टेंट यहाँ पर दे रखे हैं। फिर से आपको वही करना है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो आप कैलकुलेट कर लीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो 100 plus D is equal to K S plus C करना है आपको। के की वैल्यू की अगर हम बात करें तो मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट उसने 100 दिया। स्टाफ इंटरसेप्ट की बात करेंगे तो 2.56 माइनस 1.56 और प्लस एडिटिव कांस्टेंट 10 दे रखा है, तो ये 100 हो जाएगा into 100 plus 1, 100 into 1 plus 1 plus 10 sorry, तो 110 आंसर आएगा। सबटेंस बार का इस्तेमाल क्या किस लिए करते हैं? हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो है वो मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं। Measurement of horizontal distances in undulated areas. Horizontal distances obtained by tacheometer observations, उसके अंदर क्या होगा, आपको स्लोप करेक्शन की या फिर टेंशन करेक्शंस जो है वो अप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ती है। The number of horizontal cross wires in stadia diaphragm कितने होते हैं, वो आपके पास 3 होते हैं हॉरिजॉन्टल वाले। If the intercept on a vertical staff is observed as 0.75 meter from a tacheometer, the horizontal distance between tacheometer and the staff station will be D equals to KS plus C आपको यूज करना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। टैकियोमीटर के लिए एडिटिव कांस्टेंट जो है वो 0, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट 100 होना चाहिए। Cross hair in surveying telescope are fitted, cross hair को इन फ्रंट ऑफ आई पीस जो है हम प्लेस करते हैं। एनालिटिक लेंस जो है वो प्रोवाइड किया जाता है टैकियोमीटर में, जिससे कि उसका एडिटिव कांस्टेंट को रिड्यूस किया जा सके। मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट जो है वो एफ बाई आई होता है, एडिटिव कांस्टेंट जो होता है वो एफ प्लस डी के बराबर होता है। The diaphragm of a stadia theodolite is fitted with two additional horizontal hairs उसके अंदर यूज करते हैं। Horizontal distances obtained by tacheometer correct किए जाते हैं किसके लिए? कर्वेचर और रिफ्रैक्शन करेक्शन की तो जरूरत रहती है। ऑप्टिकल मीन्स देख रहे हैं ना आप, तो उसके अंदर कर्वेचर और रिफ्रैक्शन ये तो जरूरत पड़ेगी आपको। In tacheometrical observation vertical staff holding, अगर आपने स्टाफ को वर्टिकल होल्ड किया तो आपके बेहतर रिजल्ट जो आएँगे, एरर जो है वो मिनिमम रहेगा यहाँ पर। Plumb bob lines at two different places, अगर आपने अर्थ के ऊपर दो अलग-अलग जगह के ऊपर एक प्लम बॉब यहाँ लगाया, एक प्लम बॉब यहाँ लगाया, तो ये कहाँ जाके इंटरसेक्ट होंगे? At the centre of the earth. Which of the following is correct? Length of engineering chain 100 feet होती है, गंटर चेन 66 फीट होती है, रेवेन्यू चेन 33 फीट होती है, all of the above. Point of inaccessible point जो होते हैं प्लेन टेबल के अंदर वो इंटरसेक्शन मेथड से हम पता कर सकते हैं। सर्वेयर कंपास के अंदर बियरिंग्स को जो ऑब्जर्व किया जाता है वो किसमें? रिड्यूस्ड बियरिंग में हम ऑब्जर्व करते हैं। प्रिज्मेटिक जो होता है उसके अंदर होल सर्किल बियरिंग का यूज करते हैं। 2 और 3 पॉइंट प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो रिसेक्शन मेथड का होती हैं।
Detailed plotting in plane table surveying is generally done by, आप रेडिएशन मेथड से सारे पॉइंट्स जो है उनको अच्छे से फील्ड में खड़े होके आप प्लॉट कर सकते हैं। If the magnetic bearing of sun, ऐसे क्वेश्चन तो हम कर ही चुके हैं सन वाले तो। The angle between prolongation of preceding line, previous line से नेक्स्ट लाइन तक का जो एंगल होता है उसे क्या कहते हैं, डिफ्लेक्शन। ये प्रीवियस लाइन को प्रोलॉन्ग कर दीजिए और नेक्स्ट लाइन के साथ एंगल बना दीजिए, डिफ्लेक्शन एंगल कहलाता है। If the end points of a line are free from local attraction, तो फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का जो डिफरेंस होगा 180 डिग्री होगा इनके बीच में। फोर बियरिंग अगर लाइन की 324 डिग्री दे रखी है तो बैक बियरिंग के लिए 180 माइनस कर दीजिए, 144 डिग्री 45 मिनट्स आंसर आ जाएगा। कंप्यूट द एंगल बिटवीन, अगर आपको दो लाइंस की बियरिंग दे रखी है, ड्रॉ करिए, एंगल इनका बीच में इजीली कैलकुलेट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, होल सर्किल बियरिंग दे रखी है तो रिड्यूस बियरिंग कैलकुलेट करना इजीली कर सकते हैं ना आप। Next, fore bearing of the line, अब फटाफट इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा स्किप करते हैं। Focal length of the object is 25, आपको एडिटिव कांस्टेंट बताना है तो एफ प्लस डी आप यूज कर सकते हैं। Distance of the object glass from the trunnion axis या वर्टिकल एक्सिस, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस यानी कि स्मॉल डी की वैल्यू आपको दे रखी है तो एफ प्लस डी आपको पुट करना है, आंसर आ जाएगा आपका। The angle between true meridian and magnetic meridian magnetic declination कहलाता है। रेडिएशन, इंटरसेक्शन, रिसेक्शन ये प्लेन टेबल surveying के मेथड्स हैं। होल सर्किल बियरिंग अगर आपके पास है तो क्वाड्रेंटल बियरिंग कैलकुलेट करना कुछ मुश्किल नहीं है। Two points of survey are mutually invisible है तो उस केस में आप कौन सी रेंजिंग यूज करते हैं, हॉरिजॉन्टल रेंजिंग, जिसमें ए बी सी डी चार ये थे ना, सी और डी हेल्प कर रहे थे ए बी को एक स्ट्रेट लाइन में आने के लिए। The sum of interior angles of a close traverse two n minus four into ninety degree होता है। Observe fore bearing of line अगर आपके पास 12 डिग्री 24 मिनट्स है तो बैक बियरिंग कैलकुलेट करने के लिए आप इसमें 180 ऐड कर दीजिए। The direction of line relative to given meridian, तो उसे बोलते हैं bearing of that line. In a compass surveying, compass surveying के अंदर डायरेक्शन एंड लेंथ जो है वो कंपास से, कंपास से सिर्फ डायरेक्शन मेजर करते हैं, लेंथ मेजर नहीं कर सकते हैं। Direction is measured by compass, length जो है वो चेन या टेप से मेजर करेंगे। In a prismatic compass, prismatic compass के अंदर क्या होता है, होल सर्किल बियरिंग जो है वो कैलकुलेट की जाती है। Inclination of the compass needle to the horizontal towards the pole क्या कहलाता है, dip. Next, The dip of the compass needle equator के ऊपर कितना होता है? जीरो होता है और पोल्स के ऊपर 90 डिग्री रहता है। The imaginary line passing through the intersection of cross hairs and optical centre of the objective is known as line of sight. The difference between fore bearing and back bearing of any station, तो वो आपके पास जो है इंटरनल एंगल भी हो सकता है, एक्सटर्नल एंगल भी हो सकता है, डिपेंड करता है उनकी वैल्यूज के ऊपर, कैलकुलेट करके देखना होगा। The value of whole circle bearing 0 से 360 डिग्री के बीच में लाई करती है। Which of the following is correct for sensitivity of bubble? Sensitivity जो है वो इंक्रीज करेगी अगर विस्कोसिटी कम हो जाती है, अगर विस्कोसिटी बढ़ जाती है तो सेंसिटिविटी डिक्रीज करेगी। तो sensitivity increases with decrease in viscosity of fluid. Next question, the line normal to the plumb line is known as, level line जो होती है वो प्लम लाइन के नॉर्मल होती है। Levelling deals with measurement in vertical planes के अंदर हम डिस्टेंसेस बताते हैं कि कोई एक पॉइंट कितनी हाइट पर है मीन सी लेवल से, तो वर्टिकल डिस्टेंसेस बताते हैं। Following sights are taken on turning point, fore sight और बैक साइट दोनों कंसीडर की जाती हैं। If the staff is not held vertical, अगर आपने स्टाफ को वर्टिकल नहीं रखा, इंक्लाइन कर दिया, तो जितना डिस्टेंस मेजर किया जाना चाहिए था उससे ज्यादा होगा, तो आपका रिड्यूस लेवल, इस पॉइंट का रिड्यूस लेवल क्या आएगा। अब लाइन ऑफ साइट जो आ रही थी, मान लीजिए ये 105 मीटर इसकी हाइट थी, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट 105 मीटर थी, आपने रीडिंग यहां पर लेनी थी 1 मीटर, आपने रीडिंग लेनी चाहिए थी एक्चुअल में 1 मीटर, जबकि आपने रीडिंग ऑब्जर्व कर ली कितनी, 1.5 मीटर, बहुत ही ज्यादा इंक्लाइन कर दिया। तो अब ऐसे केस में ये रिड्यूस लेवल की वैल्यू जो 104 मीटर होनी चाहिए थी अब 103.5 होगी, तो आपको कम मिलेगी, लेस मिलेगी। ऐसे देखिए ना, 105 माइनस एक, 104 मिलने चाहिए था यहाँ का रिड्यूस लेवल, जबकि अब अगर स्टाफ इंक्लाइन कर दिया तो इंक्लाइन करने के कारण रीडिंग बढ़ गई, रीडिंग बढ़ गई तो आरएल इस पॉइंट का घट गया। तो क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा कि उसने रीडिंग का बोला है या रिड्यूस लेवल का बोला है, स्टाफ की रीडिंग का बोला है या रिड्यूस लेवल का बोला है, किसका बोला है। Next, RL of point A, ये ऐसे क्वेश्चन तो बहुत बहुत कर लिए। अब आपके पास एक रूम है, यहाँ का रिड्यूस लेवल पता है, इंस्ट्रूमेंट रखा, इंस्ट्रूमेंट रख के यहाँ पे स्टाफ की रीडिंग ली, तो दिस रीडिंग, फिर एक इन्वर्टेड स्टाफ ले लिया, तो इन्वर्टेड स्टाफ पे यहाँ रीडिंग, सो ये जितनी रीडिंग आई प्लस ये जो रीडिंग आई, यहाँ का दिया है तो यहाँ का कैलकुलेट कर लीजिए, यहाँ का दिया है तो माइनस करके यहाँ पे आ जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Fore bearing, back bearing calculate easily कर सकते हैं आप। मेजरमेंट ऑफ एरिया वाले के ऊपर चलते हैं, तो एरिया से आपको मैंने पहले ही बता दिया, ये जरूर याद रखिएगा कि इनके बीच में क्या रिलेशंस हैं या वन ए आर ई किसको कहते हैं। मेजरमेंट ऑफ एरिया सिंपल बचपन वाले फॉर्मूले जो हैं ये तो आपसे ऑब्वियसली नहीं पूछेंगे, फिर भी याद जरूर कर लीजिएगा। Half A B sine theta, क्या पता कोई सिंपल सा क्वेश्चन आ ही जाए। फिर उसके बाद मिड ऑर्डिनेट रूल में क्या करते हैं कि जो भी आपका पूरा एरिया होता है, सिंपल तरीके से ऐसे समझें इसको, कि मिड ऑर्डिनेट रूल के अंदर ये आपके पास कोई एरिया था, इसकी बेस लाइन ड्रॉ की, यहाँ पर ये बेस लाइन बना दी, इस बेस लाइन को डिविजन्स में डिवाइड कर दीजिए, कर दिया जी। हर एक डिवीजन के मिड पे ऑर्डिनेट ले लीजिए कि यहाँ पर, अब ये ऑब्वियसली एकदम रेक्टेंगुलर तो नहीं है, थोड़ा सा ऐसे मान लीजिए ऐसे कुछ, तो हर एक मिड पे, हर डिवीजन के मिड पे आप ले लीजिए ऑर्डिनेट्स। इसके मिड से ऑर्डिनेट ले लिया, इसके मिड से ऑर्डिनेट ले लिया, इसके मिड से ऑर्डिनेट ले लिया, इसके मिड से कंसीडर कर लिया, इसके मिड से कंसीडर कर लिया एंड सो ऑन। अब आपको क्या करना है, ये वाली हाइट कितनी आई, ये वाली हाइट कितनी आई, ये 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 सारी आपको ऑर्डिनेट्स के फॉर्म में गिवन होगी। सबको ऐड करें, सबका एवरेज निकालें, तो सबका एवरेज निकालने से आपके पास एक एवरेज हाइट आ जाएगी यहाँ से लेके यहाँ तक, तो वो इंटू ये जो एवरेज हाइट आई वो इंटू ये बेस लाइन की लेंथ कितनी है, इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपके पास ये पूरा का पूरा एरिया कैलकुलेट करके आ जाएगा। बस सिंपल, इसी को इस फॉर्म में लिखा हुआ है कि ये हर एक डिवीजन जो था आपका, हर एक डिवीजन के मिड में, तो ये वाला डिवीजन 0 से 1 वाला इसके मिड में ऑर्डिनेट ले लिया, 1 से 2 वाला डिवीजन इसके मिड में ऑर्डिनेट ले लिया, 2 से 3 वाला इनके मिड में ऑर्डिनेट ले लिया, तो सबका एवरेज करके और फिर उसके बाद लेंथ जो है बेस लाइन की उससे मल्टीप्लाई कर दिया, तो मिड ऑर्डिनेट रूल आ गया। नेक्स्ट टाइप का जो है आपके पास वो है एवरेज ऑर्डिनेट। एवरेज ऑर्डिनेट में क्या किया, जो डिविजन्स के एंड थे ना, इन्हीं एंड के ऊपर ही ऑर्डिनेट्स ले लिए, यानी कि ये वाले डिस्टेंसेस मेजर कर लिए। आपका एक प्लॉट था, उस प्लॉट का अगर आपको एरिया कैलकुलेट करना है तो आपने प्लॉट का एरिया कैसे कैलकुलेट किया, उस प्लॉट की बेस लाइन बनाई और आपको पता है ये प्लॉट की बाउंड्रीज थी ऐसे कुछ, तो आपने इस प्लॉट को कुछ डिविजन्स में बांटा और इन डिविजन्स में बांटने के बाद आपने क्या किया, हर एक ऑर्डिनेट ऐसे ले लिया इन डिविजन्स के एंड पे, ये डिस्टेंस मेजर किया, फिर आपने ये डिस्टेंस मेजर किया, फिर उसके बाद आपने ये वाला डिस्टेंस मेजर किया, फिर आपने ये वाला डिस्टेंस मेजर किया, ये वाला डिस्टेंस मेजर किया। जब ये सारे डिस्टेंसेस आपने मेजर कर लिए, फिर उसके बाद इन सब का एवरेज ले लो, तो आपके पास एक एवरेज हाइट आ जाएगी और बेस लाइन की लेंथ है ही आपके पास, तो आप एरिया कैलकुलेट कर लो। तो वही सारे ऑर्डिनेट्स का एवरेज लो, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई बाय एल। ये एन प्लस वन और एन कब कब आएगा, अगर फर्स्ट वाले ऑर्डिनेट को आपने जीरोथ ऑर्डिनेट बोल दिया तो जीरो मतलब नंबर ऑफ ऑर्डिनेट्स कितने हो गए आपके पास, जीरो से एन तक चले तो एन प्लस वन हो गए, तो इनका average zero plus one two and so on, तो आपके पास एन प्लस वन हो जाएगा। अगर फर्स्ट ऑर्डिनेट को आपने ओ वन कह दिया, फिर ओ टू और ऐसे चले तो डिवाइड बाय एन होगा। तो ये तो सिंपल सी बात है, जितने आपको गिवन हो वही कैलकुलेट कर लीजिए।
बहुत अच्छी बात है दोस्त, नाइजीरिया से पढ़ रहे हैं आप। ट्रेपेजॉइडल रूल, ट्रेपेजॉइडल रूल के अंदर आपको फर्स्ट ऑर्डिनेट लास्ट ऑर्डिनेट, बस इसमें ये करते हैं, इस ट्रेपेजियम का एरिया, फिर उसके बाद प्लस इस ट्रेपेजियम का एरिया, प्लस इस ट्रेपेजियम का एरिया, प्लस इस ट्रेपेजियम का एरिया एंड सो ऑन। जब ऐसा करते हैं तो फर्स्ट का एरिया तो half into sum of parallel sides into distance between them, फिर नेक्स्ट के लिए half into sum of parallel sides into distance between them, next के लिए half into sum of parallel sides into distance between them. तो ऐसे केस में क्या होगा, इस सेकंड वाले जोन की अगर मैं बात करूं तो इसमें ओ वन आ गया, फर्स्ट वाले की मैं बात करूं तो उसमें भी ओ वन आ गया, थर्ड वाले की मैं बात करूं तो इसमें ओ टू आया, सेकंड वाले की बात करूं इसमें भी ओ टू आया। तो ये रिपीट होते हैं ना, जो जो डिवाइड बाय टू वाले, ये सारे एक हो जाएंगे यहाँ पर। तो first ordinate last ordinate divide by two plus जितने भी बीच वाले ऑर्डिनेट हैं इंटू डिस्टेंस बिटवीन देम आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। सिम्पसन्स वन थर्ड रूल के अंदर अगर हम बात करें तो D by three first plus last ordinate, four times even position वाले, टू टाइम्स ऑड पोजीशन वाले ऑर्डिनेट जो हैं वो आपको प्लेस करने हैं। अब इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं, एग्जाम्पल क्वेश्चंस। नेक्स्ट, प्रिज्मॉइडल और ट्रेपेजॉइडल फार्मूला, ये दो आप जरूर याद कर लीजिएगा मेजरमेंट ऑफ वॉल्यूम के करस्पॉन्डिंग। उसके बाद अभी जो नए क्वेश्चंस हैं, ये वाले क्वेश्चंस आपने जो हैं, अगर हम बात करें ट्रेपेजॉइडल या ये डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, डायरेक्ट आपको यूज करना है, डायरेक्ट आंसर्स इनके आ जाएंगे। Which of the following method best estimates volume of an earthwork? Simpson method जो है वो बेस्ट एस्टिमेट करता है। What is volume of earth cube? Side slope अगर आपको दे रखा है तो ट्रेपेजियम का आप एरिया कैलकुलेट कर लीजिए, ट्रेपेजियम का एरिया आ जाएगा तो उसके बाद उसकी लेंथ से आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो this area multiplied by this length आपके पास वॉल्यूम आ जाएगा। प्लानीमीटर की बात कर लेते हैं। प्लानीमीटर से रिलेटेड फॉर्मूला आप ज़रूर याद रख लीजिएगा, क्योंकि लास्ट दो साल में अगर आया है तो आने वाले टाइम्स में आपसे ये पूछ सकता है। हाँ, ये बात अलग है कि थोड़ा सा कैलकुलेशन में आपको टाइम लग जाएगा, लेकिन कैलकुलेशन के लिए भी उसने ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं किया, वैल्यूज़ डायरेक्ट दी, हर एक वैल्यू डायरेक्ट दी। तो जो आपके पास प्लानीमीटर का कांस्टेंट वैल्यू आपको दे रखी होगी कि एम, एम स्टैंड्स फॉर जो ऐसी वैल्यू एक रोटेशन के करस्पॉन्डिंग आपको कितना एरिया मेजरमेंट हुआ वो बता देता है। Final reading minus initial reading plus minus ten times of वो इंडेक्स मार्क कितनी बार क्रॉस किया, ये प्लस सी। तो एज इट इज फॉर्मूले में आपको पुट करना है और आंसर आपको बताना है। एक क्वेश्चन के अंदर अब तक जो क्वेश्चन आए हैं उसमें सी की वैल्यू उसने दी, अगर वो क्वेश्चन में आपको ये दे देता है कि एंकर पॉइंट जो है वो आउटसाइड है, जो आपने एंकर पॉइंट या जहां पर इस प्लानीमीटर को आपने एंकर किया है, ये वाला जो एंकर पॉइंट है अगर ये आपके एरिया के बाहर है तो ऐसे केस में क्या होगा, सी की वैल्यू जीरो पुट करेंगे आप, बाकी फॉर्मूला एज इट इज रहेगा। फिर उसके बाद कर्व से रिलेटेड ये छोटे छोटे फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, दैट इज इट। कर्व से रिलेटेड ये हो गया, या डेजिग्नेशन ऑफ कर्व जो है, डेजिग्नेशन ऑफ कर्व में अगर आप यूज करते हैं थर्टी मीटर की चेन तो आप यूज करेंगे कितना, seventeen nineteen by R degree of curve बताने के लिए। अगर आप यूज करते हैं ट्वेंटी मीटर की चेन तो आप यूज करते हैं इलेवन फोर्टी सिक्स बाय आर। बाकी ये फॉर्मूले उनके बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है। ये तो हो गए बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस। इस सेशन के अंदर हमने कौन से क्वेश्चंस किए हैं, वो क्वेश्चन जो हर टॉपिक से एसोसिएटेड है। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो क्लास में हमने सारे कर ही रखे होंगे, लेकिन अगर हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो क्वेश्चन ऐसे ही देखने को मिलेंगे, बस वैल्यूज अलग होंगी। फोर बीयरिंग से बैक बीयरिंग, बैक बीयरिंग से फोर बीयरिंग, डब्ल्यूसीबी से आपका रिड्यूस बीयरिंग कैलकुलेट करना, वो सारा। इनके अंदर भी अगर हम देखें लेंथ ऑफ कोड कैलकुलेट करने को बोलेगा तो फॉर्मूला आपको वही यूज करने हैं, वैल्यूज अलग अलग रहेंगी बस, ठीक है। तो आप किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वो देख चुके हैं, वैल्यूज डिफर किया करेंगी, उनको आप पुट करते रहिएगा और आंसर आते चले जाएंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीजिए। आज शाम को पाँच बजे छः बजे के जो हमारे सेशंस होंगे उन पाँच और छः बजे के सेशंस के अंदर हम और क्वेश्चंस करेंगे, अलग क्वेश्चंस करेंगे surveying से रिलेटेड जो आए हुए हैं, तो उनको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये जो आपके पास है इन्हें भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। और एक चीज़ ये याद रखिएगा, आपके पास अगर अभी भी आपके पास पंद्रह दिन है तो इन पंद्रह दिन के अंदर मान लीजिए पंद्रह बीस दिन जो भी आपके अगर स्टेट के एग्जाम्स चल रहे हैं, अगर जैसे राजस्थान में आ, आने वाला है अभी एटीन्थ को, और, और भी एग्जाम्स जो हैं वो भी नियर बाय होने वाले हैं। एक एग्ज़ाम जो है वो एट्थ को भी है, तो एट्थ के लिए तो चलो दो दिन बचे हैं, तो आप आराम से बस अब रिलैक्स करिए और जो आप आपके शॉर्ट नोट्स हैं या थोड़ा बहुत कुछ रिवाइज़ करना है वो कर लीजिए। बाकी अगर पंद्रह बीस दिन आपके एग्जाम में है ना, तो अभी भी जब आप रिवाइज़ कर रहे हैं ना, तो जो टफ टफ चीज़ें हैं ना उनको मान लीजिए आज सर्वे पढ़ा आपने, आज सर्वे रिवाइज कर लिया, तो आपको लग रहा है ना ये सर्वे के अंदर ये ये फॉर्मूले याद नहीं हो रहे हैं, तो उनको एक पेज पे लिख लो अलग से, ताकि लास्ट के जो पाँच दिन बचे ना, लास्ट के पाँच दिन में आपको फिर लगेगा अब क्या पढ़ना चाहिए, तब समझ नहीं आता है, तब वो वो चीज़ें पढ़ो जो आपको, जो आपने पढ़ी हुई हैं, समझी हुई हैं, लेकिन याद नहीं हुए हैं, यानी कि वो कॉन्सेप्ट आपको पता है लेकिन वो फॉर्मूला अच्छे से याद नहीं हुआ है, तो वैसे वाली चीज़ों को आप पढ़ें।
तब ऐसा टाइम नहीं होगा कि हाँ ठीक है सॉइल मैकेनिक्स तो पूरा पढ़ा हुआ है, पाइल फाउंडेशन नहीं पढ़ा हुआ है तो अब पाइल फाउंडेशन पढ़ना शुरू कर देते हैं, वैसा नहीं करना है। उस स्टेजेस में हम जो बोलते हैं ना कि टफ चीज़ें पढ़ लीजिए या फिर जो चीज़ें आप गलत करते हैं वो पढ़ लीजिए, तो वो वो पढ़नी होती है लास्ट टाइम में जिनके ऊपर आपने काम कर रखा है, मेहनत कर रखी है, समझ रखा है, कॉन्सेप्ट पता है, लेकिन वो वैल्यू याद नहीं है, फॉर्मूला याद नहीं है, तो उनको पढ़ना है। एकदम नया टॉपिक कभी भी नहीं शुरू करना होता लास्ट में जाके। हाँ, गुजरात 22 को है जी दोस्त, बहुत सारे स्टेट्स में है, ठीक है। तो आपको हाँ यूके पीएससी जेई जो है वो भी है कल। तो जो भी आपके एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए ऑल द वेरी बेस्ट आपको, और अच्छे से पढ़ें, जो भी अपनी गलतियां हैं उनके ऊपर फोकस करें, अपनी मेहनत के ऊपर विश्वास रखें। एग्जाम में जाके अपना जो डर है उसको इतनी ताकत मत दें कि आपकी जो की हुई मेहनत है उसको वो ओवर पावर कर जाए। तो इसीलिए जो भी आपने मेहनत की है उसके ऊपर पूरा भरोसा करते हुए कि हाँ मैंने पढ़ा हुआ है और जितना पढ़ा हुआ है वो मैं डेफिनेटली करूँगा। कुछ क्वेश्चंस ऐसे आएंगे जो कि टफ होंगे या फिर जो दिखाने के लिए या फिर एक एग्जाम के टाइम का जो माहौल है वो चेक करने के लिए ही मुझे दिए जाएंगे, चैलेंज करने के लिए, लेकिन मैं उन्हें ध्यानपूर्वक अगर आते होंगे तो कर लूँगा, नहीं आते होंगे तो उनको छोड़ के वो क्वेश्चंस ढूंढने की कोशिश करूँगा जो मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो अपने ऊपर आप थोड़ा सा विश्वास रखें और thank you so much, take care, bye bye. इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो अभी तक लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। मेरा नाम है Sandeep Jyani. कल सुबह मिलेंगे दोस्तों फिर से 8 बजे और कंक्रीट टेक्नोलॉजी जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हम करेंगे। Thank you so much, take care, bye bye.